नमस्कार सभी को, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Science guru balwant पे। मैं बलवंत सारण आपका स्वागत करता हूं इस चैनल पे। आप पधारे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आपका। और हमारा जो साथ रहेगा इसमें हम एक दिन जरूर कामयाबी पाएंगे। जैसा कि दौर चल रहा है, आपने देखा भी होगा नेगेटिविटी का, उसमें पॉजिटिविटी के लिए आपके लिए डेली क्लासें रहती है, ठीक है। अगर कल का रिस्पॉन्स आपका देखा जाए तो दिल तो नहीं कर रहा था लेने का, लेकिन फिर भी आपकी तरफ सोच के सोचा यार कुछ बच्चे ऐसे हैं जो डेली रेगुलर पढ़ते हैं हमसे, डेली लाइव आते हैं, तो उनके लिए क्लास लेनी चाहिए, तो आके खड़े हुए हैं। तो आइए स्टार्ट करेंगे बहुत ही मस्त और प्यारा सा सेशन। और कल आपके लिए एक वीडियो आने वाली है जिसके अंदर मैं बताऊंगा भी इन क्वेश्चनों का महत्व क्या है। अगर उस वीडियो, उस क्या जो पेपर को आप देखोगे और इन क्वेश्चनों को आपने कर लिया तो आपके 100 के 100% सही क्वेश्चन हो जाएंगे उस पेपर के अंदर। अभी ताज़ा ताज़ा पेपर हुआ है, ALM का पेपर था, उसके अंदर बहुत ही प्यारे तरीके से क्वेश्चन डेटो पूछे गए थे। कहाँ से, कल देखते हैं, कल बनाते हैं वो वीडियो। और आज हम स्टार्ट करेंगे इसी लेक्चर के साथ, यानी आज ही, ठीक है। तो आपका प्यार भरा और सेशन जो है यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। आइए जुड़िए, लाइक कीजिए वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट सेक्शन में आ जाइए। अब आपके बारे में प्यार, हरेंद्र तुषार गुज्जर राम राम, सभी को राम राम। धीमान भी आ सके कर्ण नगरी करनाल से भी राम राम भाई। जोनी, मुकेश कुमार, कपिल मेहरा, अनिल प्रजापत, ललित राठी ऑफिशियल, संजय, अनिल प्रजापत ऑफिशियल, संजय, प्रियंका, सुनीता वत्स। सर 11 बजे ही वेट शुरू कर दे। अरे वाह क्या बात है, इतना प्यार उमड़ रहा है, क्या बात है जी। आपके लिए ही तो लाइव आए हैं ऑफिशियल मोहम्मद। सब बच्चे जो दिल्ली आते हैं उनके लिए स्पेशल, मतलब दिल करता है। फतेहाबाद से राम राम भाई मोहम्मद खालिद है ऑफिशियल, ठीक। बाकी आप हमारे से जुड़े हुए हैं और लंबे समय से जुड़े हुए हैं तो आपको सक्सेस कोई मतलब सफलता कोई नहीं रोक सकता। जो previous ईयर के पेपर उठा के देख लो, ताज़ा पेपर हुआ है कल का पेपर, मतलब जल्द पेपर हुआ है, उसको हम कल कल उसका सॉल्यूशन करेंगे, तो उसके अंदर बताएंगे आपको भी आप हमारे साथ जुड़े हैं तो इसका आपको क्या फ़ायदा हुआ है, ठीक है। सर इंजीनियर नेहा, ठीक है, चल रहा है उसका काम, बताया मैंने, मेरे नंबर पे मैसेज करो, आपको मैं नंबर दे देता हूँ, उस पर कांटेक्ट कर लेना, ठीक है। सोनिया यादव, विनेश रंगा, ईशान, प्रियंका जला, ठीक है, साहिल, सब पधार चुके हैं। वीडियो लाइक लाइक कर दो भाई, ठीक है ना। नया जी बता दिया, आप मेरे नंबर पे मैसेज करो, मैं आपको नंबर देता हूँ, उनसे कांटेक्ट कर लेना, लगे हुए हैं तो बहुत परेशानी हो रही है हमें भी और आपको भी, ठीक है। लाइक तो बढ़ा दो यार, ऐसे मत किया करो, ठीक है। और आज का पहला क्वेश्चन, जय लाइनमैन की सभी फ्यूचर SA Alm electrician को बहुत बहुत बधाई हो, क्योंकि आपका सिलेक्शन रोकने वाला कोई नहीं है, क्योंकि इस दौर के अंदर जो बच्चे छोड़ चुके हैं पढ़ाई, दूर जा चुके हैं, टेक्निकल सिस्टम से दूर जा चुके हैं, ठीक है ना, तो वो अपने सिलेक्शन को खोने का इंतजार कर रहे हैं। क्योंकि पेपर अगर हो जाता है, जैसे किसी कोई ग्रुप डी की तैयारी कर रहा है, कोई किसी की तैयारी कर रहा है, उसके बाद जब पेपर होगा तब ये चीज़ें दोबारा रिकॉल करना एकदम से मुश्किल हो जाएगा, रियलिटी है। अगर आप ऐसा चाहते हो भी हमें तैयारी करनी है तो आप हमारे साथ लाइव बने रहिए, उसके बाद कुछ चीज़ें पढ़ लीजिए, ठीक है, बस बने रहिए, आपको सब कुछ मिलेगा, <clears throat> ठीक है। What is the working principle of single phase. देखो इसके बाद में लास्ट में वीडियो में आपको मैं कुछ जो चीज़ें याद नहीं होती, जो चीज़ें इसकी याद नहीं होती वो सारी ट्रिक ले बनाई है मैंने, ठीक है ना, आपके लिए मेहनत करके भी आपके लिए ट्रिक बनाई है, सारी चीज़ें आपको याद हो जाएगी। वीडियो को लाइक कर दे बस, ठीक है। एकल कला मोटर जो होती है, पहली बात तो सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है। क्या नहीं होती? सेल्फ स्टार्ट नहीं होती। और सेल्फ स्टार्ट होने के लिए हमें कितने फेज की आवश्यकता पड़ती है? दो फेज की आवश्यकता पड़ती है। कितने फेज की? दो फेज की आवश्यकता होती है। तो सिंगल फेज है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होती, और दो फेज मोटर क्या होती है? सेल्फ स्टार्ट होती है। या थ्री फेज मोटर जो है वो भी क्या होती है? सेल्फ स्टार्ट होती है। सेल्फ स्टार्ट नहीं होती का मतलब होता है एक सिंक्रोनस मोटर सेल्फ स्टार्ट नहीं होती और सिंगल फेज मोटर भी सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है, ठीक है। बाद में साथ में ये एक कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर मैग्नेटिक रोटेटिंग फील्ड नहीं बनता, तो ये क्या बनता है? पल्सेटिंग प्रकार का रोटेटिंग फील्ड बनता है। इसलिए हम क्या कर लेते हैं, इसको दो फेज में बांट लेते हैं। क्या कर लेते हैं? दो फेज में, ठीक है ना, कैपेसिटर वगैरह का यूज करके दो फेज में बांट लेते हैं, जिसमें से एक फेज की स्टार्टिंग वाइंडिंग कर लेते हैं और एक क्या कर लेते हैं, रनिंग वाइंडिंग कर लेते हैं। तो स्टार्टिंग और रनिंग, तो इस प्रकार सेल्फ स्टार्ट बनाते हैं। तो ये जो मोटर है, जूल के नियम, तो गर्मी वाला सौदा जूल का काम करेगा, ठीक है ना। विद्युत अपघटन यानी सेल वाला सौदा, सेल या रासायनिक प्रक्रिया और ये वो ये करेगा। विद्युत प्रेरण, एक सिंगल फेज मोटर लेंज के नियम पे बाकी सारी की सारी मोटर, बाकी सारी मोटर, बाकी सारी motor, generator, transformer, alternator, synchronous motor किस पे काम करते हैं? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करते हैं, ठीक है।
ठीक है भाई, ठीक है। लेंज के नियम का मतलब क्या होता है भी इसके अंदर दी की वोल्टेज जो होती है वो क्या होती है, उल्टी, विरोध करती है। माइनस एन लिखते हैं ना आप, ठीक है ना, तो वोल्टेज विरोध करती है, जैसे बे, बैक ईएमएफ हो गया तो उस पर काम करती है। आज ये मोटर का नाम बताइए, ठीक है ना, मोटर का क्या बताइए, इसका नाम बता दीजिए मेरे को। ये तो वाइंडिंग है एक, और ये लगी हुई है, और ये देखो ये क्या है, रोटर है, ये क्या है, रोटर है। ये एक स्टार्टिंग वाइंडिंग है और ये क्या है, रनिंग वाइंडिंग है। दो वाइंडिंग लगी हुई है इसके अंदर, और दोनों के बीच में फेज डिस्प्लेसमेंट पूछे तो कितने डिग्री का है, नब्बे डिग्री। ये क्या लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है ना। आज की दुनिया <laughs> लेंज के लो में काम कर रही है। हाँ सही कह रहे हो भैया, दुनिया उल्टी चल रही है ना, दुनिया क्या चल रही है। दिव्या, विक्की, सोनी, राहुल खान सब बता चुके हैं, शिवम सैनी, आनंद दैया, बहुत एक्टिव स्टूडेंट आप सारे के सारे, बहुत मतलब मजा आता है। और आपके डेली आपका जो इंतजार होता है ना, तो ये क्या होती है, परमानेंट कैपेसिटर मोटर। क्या होती है, परमानेंट। देखो इसके अंदर परमानेंट लगा है, सेंट्रीफ्यूगल नहीं होता। परमानेंट मोटर की बात करें, परमानेंट यानी इसके अंदर स्थायी रूप से कैपेसिटर लगा है। मेरे को ये बताइए, स्थायी कैपेसिटर लगा है, कैपेसिटर किस प्रकार का होता है, कैपेसिटर का टाइप क्या होता है, कैपेसिटर लगा कहाँ होता है? तो कैपेसिटर कहाँ लगा होता है, तो आप कहोगे स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में। किसमें, स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी। टाइप कौन सा होता है, तो आप कहोगे जी पेपर टाइप होता है। कौन सा होता है, पेपर टाइप होता है। स्थायी कैपेसिटर लगाया जाता है और इसका वैल्यू जो होता है वो दो से ढाई माइक्रोफेराड के बीच में होता है। कितना होता है, दो से ढाई। इसका प्रयोग मेज के पंखे में, मेज के पंखे में दो याद कर लेना बहुत है, मेज का पंखा और सीलिंग फैन जिसको हम छत का पंखा कहते हैं, छत का पंखा। इसके छह सात क्वेश्चन जो है यहाँ पर कवर हो जाएंगे, ठीक है। स्थायी कैपेसिटर मोटर है प्रयोग, क्योंकि स्थायी कैपेसिटर लगा हुआ है, ये क्या लगा हुआ है, कैपेसिटर। किस टाइप का है, पेपर टाइप का है, ठीक है ना। रनिंग स्टार्टिंग दो वाइंडिंग है, पेपर टाइप है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में लगा होता है, दो से ढाई माइक्रोफेराड का होता है, ठीक है। और मेज के पंखे और छत के पंखे में इसका प्रयोग किया जाता है। क्या किया जाता है, पंखे में किया जाता है। तो यह क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी, <clears throat> ये भी आ जाएंगे आगे सारे बता देंगे। कैपेसिटर स्टार्ट क्या होती है। Split phase, split phase motor, split का मतलब होता है विभक्त करना, तो विभे, विभेद करना, तो विभेदी मोटर भी कह देते हैं इसको, ठीक है ना। बांटना यानी एक फेज को दो फेज के अंदर बांटना, क्या कहला है, स्प्लिट कहते हैं उसको। कार्य सिद्धांत क्या है, तो एक फेज मोटर का कार्य है, ठीक है, तो लेंज का नियम, ठीक है ना। आपसे पूछ ले हीटर किस पे काम करता है, हीटर किस पे काम करता है, ठीक है। आपसे पूछ ले जो आपका केतली है, विद्युत केतली किस पे काम करती है, ठीक है ना। गीजर किस पे काम करता है, तो ये सारे के सारे आई स्क्वायर आर टी पे काम करते हैं, ठीक है ना, जूल ऊर्जा के लिए।
जूल का नियम। फेराडे का इलेक्ट्रो आपको पता है सेल या बैटरी के लिए यूज होता है, और ये बता दिया सभी मोटर के लिए। कौन कौन सी मोटर है मेरे को बताइए, फेराडे के चुंबकीय लोह पर कौन कौन काम करता है, एक बार आंसर दीजिए तब मजा आएगा ना वीडियो, है ना, ठीक है ना। डी हो जाता लेंज का नियम। देखो लेंज का नियम जो है, ठीक है, ये डी हो जाता अगर सिंगल फेज नहीं दिया होता, ठीक है ना। अगर लेंज नहीं दिया होता तो फिर यहाँ पे आ जाते आप, ठीक। विद्युत चुंबकीय प्रेरणन के सिद्धांत पे काम देखो, क्योंकि इसके रोटर के अंदर है ना, क्या है बताइए, इसमें विद्युत चुंबक पैदा होता है क्या? बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा रे, बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। हर मोटर की कुंडली निकालेंगे। थ्री फेज मोटर, अच्छा three phase motor A Rahul Khan, science की क्लास कब होगी? साइंस की क्लास कब होगी? साइंस की रिकॉर्ड तो पड़ी है, आप शेयर वेयर नहीं करते, दिल नहीं करता फिर करवाने का मतलब। Transformer, three phase, synchronous motor, तुल्यकाली मोटर होगी, अल्टरनेटर, जनरेटर, ये सारे किस पे काम कर रहे हैं? विरुद्ध के चुंबकीय प्रेरणन के सिद्धांत पे। ये देख लो, एक कैपेसिटर ये लगा, एक कैपेसिटर ये, यानी ये C1 है और ये क्या है, C2 है, ठीक है। तो मेरे को ये बता दो भी C1 कौन सा होता है और C2 कौन से टाइप का होता है, कितने माइक्रोफेराड का होता है, ठीक है। दो कैपेसिटर लगे हैं, ये क्या लगा हुआ है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगा हुआ है। तो दो कैपेसिटर जिसमें यूज हो रहे हैं वो कौन सी मोटर होती है, ठीक है। एक कैपेसिटर हट जाएगा, यानी कैपेसिटर पे स्टार्ट होगी और कैपेसिटर पे रन करेगी, यानी कैपेसिटर पे स्टार्ट होगी और उसके बाद ये हट जाएगा साठ सत्तर की स्पीड या सत्तर अस्सी की स्पीड पे, ठीक है, और ये पर काम करेगा। तो C1 जो होता है वो <clears throat> share करने से कंपटीशन बढ़ जाएगा। अच्छा, बहुत बढ़िया बात कही राहुल। C1 paper type होता है, देख लो, ठीक है, और ये क्या होता है आपका इलेक्ट्रोलाइट टाइप होता है, इलेक्ट्रोलाइट टाइप होता है C2, ये C2 electrolyte, और दोनों कैपेसिटर पे मोटर स्टार्ट होती है लेकिन एक कैपेसिटर पे चलती है, वो होता है पेपर टाइप, ठीक है। <clears throat> C2 नहीं है, C2 electrolyte type होता है ना। C1 देखो ये लिखने पर डिपेंड करता है, C2 यहाँ लिखा होता है तो C1, C1 क्या है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में लगा ही रहेगा, तो वो C1 paper type होता है ना। 60 से 120 माइक्रोफेराड, वो कितने का होता है, ये कितने का होता है, 60 से 120 माइक्रोफेराड का होता है, और ये कितने का होता है, तो आप कहोगे जी ये तो आपका दो से ढाई माइक्रोफेराड का ही होता है, बोलो जी ठीक है, और इसी पे मोटर काम करती रहेगी। क्लियर है। तो ये होती है start capacitor, start capacitor run motor. मेरे को ये बताओ सेंट्रीफ्यूगल कितनी स्पीड पे ओपन हो जाता है? Capacitor start capacitor run motor, ठीक है, capacitor start capacitor run motor.
Okay sir, okay sir, C two बड़ा होता है सी वन से, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, धारिता ज्यादा होती है इसकी, है ना, क्लियर है। तो capacitor start capacitor run motor प्रयोग कहाँ पे होती है, कितने स्पीड पे ये ऑन हो जाता है, कितनी स्पीड पे ऑन हो जाता है, ठीक है ना। उल्टा का मतलब नहीं है, वो चित्र में लिया होगा वो डिपेंड करेगा ना। पिचहत्तर से अस्सी परसेंट पे सेंट्रीफ्यूगल ओपन हो जाता है। ऐसी सिंगल फेज मोटर किस प्रकार के कम्यूटेटर मोटर की तरह वर्गीकृत किया जाता है, यानी कौन सी मोटर है जिसके अंदर कम्यूटेटर भी लगा होता है सिंगल फेज के अंदर? अब बताइए। बहुत ही बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, बहुत सत्तर पिचहत्तर सत्तर अस्सी ऑप्शन पे डिपेंड करेगा, सत्तर से अस्सी, सत्तर से अस्सी, बाकी ऑप्शन पे डिपेंड करेगा। ऑप्शन में सत्तर से अस्सी नहीं दिया हो, पिचहत्तर परसेंट अकेला दिया हो तो पिचहत्तर कर देना, सत्तर अकेला दिया हो तो सत्तर कर देना, वो ऑप्शन पे डिपेंड करेगा, लेकिन सत्तर से अस्सी सही है। ईमानदीप मैंने पता नहीं है, शायद मैंने देखा नहीं, उसके अंदर नोटिफिकेशन पढ़ के बता देंगे आपको, मैसेज कर देना, ठीक है। S C V T N C V T, railway के अंदर एस सी वी टी चलता है, कोई चक्कर नहीं है, रेलवे में एस सी वी टी चलता है, एन सी वी टी भी चलता है, ठीक है। आपने एस सी वी टी से किया है तो रेलवे के अंदर मुझे पता है, रेलवे के अंदर एस सी वी टी मान्य होता है, ठीक है। तो कम्यूटेटर किस में लगा होता है? कम्यूटेटर लगा होता है, देखो ये होता है एक मोटर, ठीक है, और इस मोटर को मतलब रोटर जो है उसको इस प्रकार से क्या किया जाता है, कम्यूटेटर से संपर्कित किया जाता है। और इसके अंदर जो रो, रोटर होता है वो वाउंड टाइप रोटर होता है। कौन सा रोटर होता है? वाउंड टाइप रोटर होता है, ठीक है। और इसके ऊपर हम ब्रश लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं? ब्रश। और इसको शॉर्ट कर देते हैं एक जंपर के माध्यम से। तो एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया है, इसको क्या बोलते हैं? जंपर बोलते हैं। तो किस तार से जिससे कनेक्ट किया जाता है, शॉर्ट किया जाता है, जंपर। ये क्या है? कार्बन है, ठीक है ना। और ये क्या होता है? कम्यूटेटर होता है। और सिंगल फेज मतलब सेल्फ स्टार्ट मोटर कहा जाता है इसको, याद है क्या? सेल्फ स्टार्ट मोटर कहा जाता है इसको, रिपल्सन मोटर को क्या कहा जाता है? मोटर हम सर ब्रश की पोजीशन शिफ्ट करके डायरेक्शन बदल सकते हैं। बहुत बढ़िया बात है आपकी, बहुत आप तो इंटेलिजेंट हो मोहम्मद खालिद। मोटर में कम्यूटेटर सर, चार्ज मोटर में सर, चार्ज मोटर में क्या कह रहे हो, जिसमें मुझे खालिद भाई राइट, ठीक है, बता दे। तो इस मोटर को क्या कहा जाता है? Repulsion motor. क्या कहा जाता है? Repulsion motor. बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है, आराम से समझोगे, दिमाग ठंडा करके सुनोगे, सारी बातें क्लियर हो जाएगी। मोटर का दिमाग से, और जो मोटर का आपका दर्द और दुख है ना, ये मोटर प्रयोग कहाँ होती है, और ट्रिक के साथ लास्ट में बताऊंगा आपको, एक एक ट्रिक के साथ सारी मोटर कहाँ कहाँ प्रयोग होती है। उसके बाद दिमाग रहेगा नहीं। मेहनत की है मैंने इस चीज पे, ट्रिक बनाई है, जैसी भी बनाई है आपके लिए कुछ ना कुछ हेल्पफुल रहेगी।
यानी जिस तार से शॉर्ट किया जाता है उसे जंपर कहा जाता है, ठीक है ना। और कार्बन से इसके रोटर को क्या किया जाता है, शॉर्ट किया जाता है रिपल्सन मोटर को। और इसके अंदर रोटर जो होता है वाउंड प्रकार का रोटर होता है, याद रखना वाउंड प्रकार का रोटर होता है। और ये मोटर सेल्फ स्टार्ट मोटर होती है, single phase self start motor. बहुत इंटेलिजेंट है कुछ बच्चे। सर ये शुरू हो गया या विशाल भाई सिर्फ बोलो है कर दो। ए ए ए ए, ठीक है ना। गुस्सा। इंडक्शन मोटर जो है, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर जो शुरू करने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, देखो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर जो है उसको शुरू करने के लिए हमें पता है सिंगल फेज मोटर जो होती है, अगर वो वाइंडिंग हम सिंगल फेज इसके अंदर करते हैं तो वो क्या होता है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होता। सेल्फ स्टार्ट नहीं होने का कारण है तो उसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड की आवश्यकता होती है किसी भी मोटर को सेल्फ स्टार्ट होने के लिए। तो इसके अंदर पल्सेटिंग प्रकार का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, इसलिए क्या बनता है, ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होती। सेल्फ स्टार्ट करने के लिए हमें क्या क्या है, कम से कम दो फेज की आवश्यकता होती है। कितने की? दो फेज की। तो हम एक फेज को दो फेज में विभक्त करके हम क्या कर लेते हैं, सेल्फ स्टार्ट बनाते हैं। मोटर को क्या बनाते हैं, सेल्फ स्टार्ट बनाते हैं। स्प्लिट फेज मेथड, स्प्लिट मतलब एक फेज को दो फेज में विभाजित करके, ठीक है, ठीक है। स्टार्टिंग और रनिंग दो प्रकार की इसके अंदर वाइंडिंग की जाती है ना। अरे बहुत प्यारे हो रहे तुम, बहुत प्यारे हो रहे, डेली लाइव आते हैं जी, हम तो डेली लाइव आते हैं जी। सिंगल फेज एसी सप्लाई दी गई है, यहां से मोटर, ये स्विच है एक प्रकार का, ठीक है ना। ये L1 है और ये L2 है, ठीक है। ये Z1 है, ये Z2 है, ठीक है ना। यानी स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग है। ये कैपेसिटर है, तो ये कैपेसिटर भी किस प्रकार का है, पेपर टाइप। और ये जो है ये क्या है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच है। अब बता दीजिए, ए हो जाएगा जी, ये लगा है भैया, ठीक है। ए इसमें और इसमें फर्क नहीं मानते क्या आप? मेरे में तेरे इसमें और इसमें फर्क नहीं मानते क्या आप? इसमें कुछ लगा है क्या? नहीं लगा, ठीक है ना। और इसके अंदर ये क्या लगा हुआ है रे, ये क्या लगा है बोलो जी, सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगा है। साठ से सत्तर से अस्सी परसेंट पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद केवल मोटर किस पे काम करेगी, इस पे काम करेगी। सेंट्रीफ्यूगल स्विच का काम क्या होता है रे? सेंट्रीफ्यूगल दो काम करता है, एक तो सत्तर से अस्सी स्पीड पे जब है उसको क्या करना, तोड़ देना, स्टार्टिंग वाइंडिंग को हटाने का काम करता है कब, सत्तर से अस्सी परसेंट पे। दूसरा सेंट्रीफ्यूगल का काम है सत्तर से अस्सी परसेंट स्पीड होने से पहले स्टार्टिंग वाइंडिंग को जोड़े रखना। और सेंट्रीफ्यूगल स्विच कहाँ लगा होता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के देखो श्रेणी क्रम में लगा होता है, कैपेसिटर और दोनों भी, ठीक है ना, स्टार्टिंग सी सी दोनों लगे होते हैं। क्लियर है? तो ये हो जाएगी कैपेसिटर से स्टार्ट होगी, लेकिन उसके बाद स्टार्टिंग वाइंडिंग का कनेक्शन हट जाएगा, केवल रनिंग वाइंडिंग पे काम करेगी। तो इसे start capacitor start capacitor run motor कहते हैं, या capacitor start capacitor run motor, capacitor start induction run motor कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर रन, सिर्फ और सिर्फ कैपेसिटर स्टार्ट कहते हैं। तो या capacitor start induction run motor एक ही बात है, हाँ। मेरा तेरा गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। सार्वभौमिक मोटर के अपकेंद्री स्विच गति नियंत्रण विधि, लाइक कम है लाइव ज्यादा है, विधि से संधारित्र का उद्देश्य क्या है? देखो एक सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल मोटर कहां दिया हुआ, देखो यूनिवर्सल मोटर है, क्लियर है। सेंट्रीफ्यूगल स्विच के नियंत्रण करने के लिए क्या लगाया जाता है, उसके दोनों टर्मिनल पे एक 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 क्या लगाया जाता है, कैपेसिटर लगाया जाता है। तो वो कैपेसिटर काम क्या करता है यहाँ पे देखो, यानी अपकेंद्री स्विच की बात कर रहा है, वो किसकी बात कर रहा है, अपकेंद्री स्विच की बात कर रहा है। तो मेंटेन कांस्टेंट नियंत्रण स्पीड को बनाए रखने के लिए, improve the power factor, power factor को बढ़ाने के लिए, पावर फैक्टर का और टेपिंग के साथ कोई मतलब वो नहीं है। प्रोटेक्ट फ्रॉम ओवरलोडिंग, ओवरलोडिंग से सुरक्षा देने के लिए नहीं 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 नहीं, इसने क्या कहा, सेंट्रीफ्यूगल स्विच के लगा होता है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच के समांतर क्रम में, क्योंकि ये क्या करेगा, इंडक्टेंस को कम करने का काम करेगा, और इंडक्टेंस कम होगी तो स्पार्किंग भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये क्या करता है, स्पार्किंग को कम करता है। क्या करता है, स्पार्किंग को कम करता है। अरे भैया हर जगह पावर फैक्टर कैपेसिटर नहीं सुधारता, कहीं फिल्टर का भी काम करता है, कहीं पे ये पावर फैक्टर बढ़ाने का भी काम करता है, ठीक है। और अगर इसको श्रेणी क्रम में यूज करते हैं तो ये क्या करता है, स्प्लिट फेज यानी फेज को विभक्त करने का भी काम है करता है, और कहीं इंडक्शन को कम करने का काम करता है, जहां से स्पार्किंग को कम करने का काम भी ये करता है, ठीक है। तो हर जगह अलग अलग आंसर आते हैं। जो कॉन्टैक्ट है उनसे क्या हो जाएगी, स्पार्किंग कम हो जाएगी। सेंट्रीफ्यूगल का जो कॉन्टैक्ट है जहां पर ऑन ऑफ होता है वहां पर स्पार्किंग को कम करेगा, इंडक्टेंस को कम करके।
ठीक है ना, क्योंकि ये उल्टा होता है ना इंडक्टेंस का। कैपेसिटर जो काम करता है वो क्या करता है, इंडक्टर जो अलग काम करता है वो करंट को रोकने का काम करता है, कैपेसिटर क्या करता है, वोल्टेज के प्रभाव को कम करता है, ठीक। समरसीबल पंप में रीवाइंडिंग करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अगर समरसीबल पंप है उसको रीवाइंड करें यहाँ पे तो किस तार का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना, तो पीवीसी, ठीक है ना, पीवीसी। आप डीसी मोटर जो है, नॉर्मल डीसी मोटर, ठीक है ना, जनरेटर, ठीक है, अल्टरनेटर, ठीक है, थ्री फेज वाइंडिंग और सिंगल फेज वाइंडिंग, इनके लिए हम यूज करते हैं सुपर एनमार्ड कॉपर। तो इनके लिए अगर आप पीवीसी कहाँ पे यूज करते हैं, समरसीबल, जहाँ पानी में डूबी होती है मोटर, है ना। अगला क्वेश्चन आपका प्यारा क्वेश्चन आपकी तरह, ठीक है, पूजा, सुनील, प्रियंका, प्रविंदर, सोनी, मनोज, ललित, सब बढ़िया आंसर दे रहे हैं, सब बढ़िया थे। नरेश, प्रमोद, सोनिया, विशाल, सब प्यारे प्यारे हैं, सब प्यारे आंसर दे रहे हैं, ठीक है ना। देखो एक आपके मन में जो भ्रम बना हुआ है, आप जितने भी लाइव हो मैं आपको बता देता हूँ, या वीडियो बाद में देख रहे हो तो आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है। आप अगर बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश करते हैं और आप सोचते हैं वही क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, तो आप गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है ना। पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उनको पर शोध करने की कोशिश मत करो, ठीक है, शोध करने की कोशिश मत करो और उनसे आप डिमोटिवेट ना हो, क्योंकि 70-80% क्वेश्चन जो है बेसिक ही आते हैं कोई भी एग्जाम के अंदर, और 70-80% क्वेश्चन अगर आप बेसिक कवर कर जाते हो तो आपका एग्जाम कोई भी हो, कोई कंपटीशन हो, 70 से 80% से ऊपर मेरिट नहीं जाती है, ठीक है। तो वो अगर आप ढंग से कवर कर लेते हो और थोड़ा सा अच्छा पढ़ लेते हो तो आपके आराम से किसी भी पेपर के अंदर आपका नंबर आ जाएगा, चाहे वो किसी भी ELECTRICIAN का पेपर हो, चाहे कोई भी हो। आपने देखा भी होगा 70 से 80% से ऊपर मेरिट किसी के नहीं जाती है, ठीक है, एग्जाम में, और ढंग से पढ़ा। वो वही होते हैं जो मुश्किल के चक्कर में रह जाते हैं और आसान को छोड़कर चले जाते हैं, यानी गोदी वाला छोड़ के पेट वाले की आस कर लेते हैं। गांव में एक कहा था ना, गोदी वाला छोड़ के पेट वाले की आस कर लेते हैं, तो वो गोदी वाला छोड़ देते हैं, यानी वो पड़ा पड़ा है भाई, ठीक है ना, उसकी आस करने से पहले उसको संभालना चाहिए। तो पहले बेसिक चीजें संभालो आप, नहीं तो आपका बेड़ा गर्क हो जाएगा। किस प्रकार के एसी सिंगल फेज मोटर में कम स्टार्टिंग टार्क होता है, ठीक है, हाँ पीवीसी वाला कल ही आया था, हर मोटर के डीसी जनरेटर में भी आया था, डीसी मोटर में भी आया था, ठीक है ना, और एसी थ्री फेज मोटर में भी आया था, सिंगल फेज में भी आ गया। तो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा अभी, निम्मी इसको बार बार रिपीट कर रही है, सोच के देखो। और ये क्वेश्चन previous year question के अंदर भी आया हुआ है, ठीक है। Induction start induction run motor, ये सिंगल फेज कम स्टार्टिंग टॉर्क होता है, इनमें से बताना है आपको, इनमें से कम बताना है आपको, डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। Induction start induction run motor, ठीक है ना, induction start induction run motor. अच्छा, capacitor start capacitor run motor, ठीक है, इसमें कैपेसिटर नहीं लगा होता तो इसको resistance स्टार्ट मोटर भी कहते हैं। Capacitor start capacitor induction run motor, यानी capacitor start, capacitor start capacitor run motor, ठीक है ना, इंडक्शन रन मोटर। तो ऑप्शन सी होगा या डी होगा बताइए, ठीक है। सबसे अच्छा, सबसे ज्यादा, मैं सोचा ज्यादा पूछ रखा है ना, ज्यादा इसका हो जाएगा। और कम की बात करें तो इसमें क्या होता है, ठीक है, resistance स्टार्ट, इसको कहते हैं स्प्लिट फेज मोटर। क्या कहते हैं? स्प्लिट फेज मोटर, क्योंकि इसमें कैपेसिटर नहीं लगा होता, स्टार्टिंग टार्क क्या होता है इसका कम होता है, तो resistance स्टार्ट resistance, ठीक है। पोस्ट कैसे भरनी है, ठीक है, पोस्ट प्रेफरेंस कैसे भरनी है, लाइक कर दो सारे। ओ we can say it split phase motor, यानी हम इसको क्या कह सकते हैं, स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर कह सकते हैं, सही कह रहे हो। पोस्ट प्रेफरेंस अभी कुछ आया है क्या? कुछ आया है क्या? ऐसे ही वीडियो बना के व्यू पाने के चक्कर में आपको मैं कह दूं कोई बात, क्या फायदा उस चीज का? जब आपके आएगी तो इसके लिए तो हम स्पेशल काम ही कर रहे हैं भाई, आपको एकदम एनालाइज करके एक एक चीज को बताएंगे कैसे भरनी है, कैसे भरे, गलती ना करें, सारी चीजें आपको बताई जाएगी। आप टेंशन क्यों लेते हो हमारे होते हुए, ठीक है ना। अगर आप हम पे विश्वास करते हो भी, आप हम सही बताएंगे आपको, तो आप इंतजार करिए, तब भरी जाएगी तब हम बता देंगे, ठीक है। तो इसका कम होता है और इसका क्या होता है, ज्यादा होता है। इसका क्या होता है, ज्यादा होता है, क्योंकि दो कैपेसिटर लगे होते हैं इसमें। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। बने रहिए बस आप। बस ये क्लास जो बच्चे अपने से जुड़े हैं और प्यार से मतलब डेली रूटीन में जुड़े हुए हैं, जो ये सोचते हैं भी हाँ यह कंटेंट मस्त है और इतना जितना आपको पढ़ाया गया उतना पढ़ लोगे, आपका सिलेक्शन को किसी का कोई का बाप रोक देना, किसी का बाप भी रोक दे तो बता देना, जितना पढ़ाया है आपको उतना पढ़ लोगे, किसी का बाप भी सिलेक्शन नहीं रोक सकता, ठीक है। बाकी आप कितने भी चक्करों में रहें कोई चक्कर नहीं है, वो तो आपकी मर्जी है।
Electrician के क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे। चरण मोटर के अपकेंद्री स्विच का कार्य क्या है? डब्ल्यूसीएस और Electrician के क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे। एक चरण मोटर में अपकेंद्री स्विच का कार्य क्या है? सेंट्रीफ्यूगल स्विच का कार्य निरंतर गति बनाए रखने के लिए, आरंभिक वाइंडिंग को विसंयोजित करने के लिए, यानी ब्रेक the starting winding, तो ये भी तो इसका काम है। ब्रेक the running winding ये तो नहीं करता, ठीक है। मोटर को ओवरलोडिंग, तो ये क्या काम करता है? ठीक है, जब हमारी मोटर की स्पीड 70 से 80 परसेंट हो जाती है तो ये स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग कर देता है। क्या कर देता है? स्टार्टिंग वाइंडिंग को खोल देता है, अलग करने का काम करता है। तो ये सेंट्रीफ्यूगल स्विच का काम है। और ये स्टार्टिंग वाइंडिंग के कहाँ लगा होता है? स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में लगा होता है। क्या लगा होता है? श्रेणी क्रम में लगा होता है अपकेंद्री स्विच। ये ले लो, बी ऑप्शन ठीक है, सभी का ठीक है, बढ़िया है। सोनी, प्रियंका, सोनी, सुरेंद्र, राहुल, सीमा, प्रियंका, मनोज, दिव्या, सोनिया, आर के मेथवाल, निशान, सब सही है, सबका सही है, बढ़िया है। लाइक जो लाइव के साथ लाइक बढ़ने चाहिए। मोटर का अनुप्रयोग किया जाता है, ठीक। यूनिवर्सल मोटर, यूनिवर्सल मोटर को हम सार्वभौमिक या सर्वत्र मोटर भी कहते हैं। यह मोटर एसी है जो एसी है डीसी की तरह भी काम करती है। यह मोटर को हम सीरीज एसी मोटर भी कहते हैं, एसी मोटर भी कहते हैं, ठीक है। इसकी बनावट जो होती है, बनावट डीसी सीरीज मोटर की तरह होती है। क्या होती है? डीसी सीरीज मोटर की तरह होती है। इसे लोड के साथ स्टार्ट करना चाहिए, लोड के साथ शुरू करना चाहिए, शुरू करना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि आरंभिक स्पीड इसकी बहुत ज़्यादा होती है, आरंभिक स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है ना, नहीं तो इसका सौदा खुल जाएगा, इतनी ज़्यादा होती है। क्लियर है? यूनिवर्सल मोटर, ठीक है, क्योंकि ये जो होता है ना, इसका जो रोटर है, रोटर, ठीक है, स्टेटर के सीरीज में जुड़ा होता है, ठीक है ना, सीरीज में क्या होता है, जुड़ा होता है, ठीक है, यानी एसी सप्लाई दोनों के अंदर दी जाती है। क्लियर हो गया, ये बात होगी। अब इस मोटर का प्रयोग अगर हम पूछें, बोले जी कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, ठीक है ना, तो कहाँ प्रयोग होता है, अब यहाँ पर लिख नहीं पाऊंगा मैं ना मेरे हिसाब से, तो इतना लिख लो। यूनिवर्सल मोटर का आगे जैसे क्वेश्चन आएगा मैं सारे प्रयोग बता दूंगा आपको, ठीक है। एक तो एसी डीसी दोनों पे काम करती है, एसी सीरीज मोटर भी कहा जाता है। बनाओ डीसी सीरीज मोटर के लोड के साथ शुरू करना चाहिए, इसको बिना लोड शुरू नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत ज्यादा इसकी गति होती है। रोटर के स्टेटर जो होता है सप्लाई के रोटर क्या होता है उससे जुड़ा होता है, ठीक है ना। 3000 से लेकर 4000 आरपीएम इसकी स्पीड होती है। यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग ट्रैक्शन मोटर के रूप में भी किया जाता है, तब वो डीसी सीरीज मोटर कहलाती है। वहां पे 25 हर्ट्ज उसका होता है और लगभग 2200 एचपी तक होती है वो, ठीक है। तो फूड मिक्सर ग्राइंडर इसके अंदर ये प्रयोग की जाती है, आगे बताऊंगा इसका मैं और काम, ठीक है। कंप्रेसर में कौन सी मोटर प्रयोग होती है बताइए मेरे को, और जेट पंप में कौन सी प्रयोग होती है, ठीक है। टेलीप्रिंटर के अंदर तो वैक्यूम क्लीनर, वाह जी वाह। वाउंड रोटर के साथ कौन सी एकल कला मोटर फिट होती है? तो वाउंड रोटर में कौन सी होती है? तो अभी बताया था, वाउंड रोटर में रिपल्सन मोटर जो होती है, रिपल्सन मोटर ये स्थापित होती है। रिपल्सन यानी प्रतिकर्षण के सिद्धांत पे ये काम करती है। क्या करती है? प्रतिकर्षण सिद्धांत पे ये काम करती है, ठीक है। नाइस क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, निम्मी के क्वेश्चन है, बहुत प्यारे क्वेश्चन है। फील्ड टेप मेथड इसके कंट्रोल गति नियंत्रण के लिए, यार मिक्सी के अंदर फील्ड टेप तो वही होता है, सारी चीजें बता देंगे यार, टेंशन मत लो। तो इसका आंसर क्या आना चाहिए आपका बताइए, इसका आंसर क्या होगा? रिपल्सन मोटर। वाउंड रोटर किसमें होता है? रिपल्सन। कम्यूटेटर किसमें होता है? उसमें होता है रिपल्सन मोटर, ठीक है ना। और रिपल्सन मोटर जो होती है, ठीक है, रिपल्सन मोटर, इसका प्रयोग बताएंगे बाद में, ठीक है ना, इसका प्रयोग बाद में बता देंगे आपको, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। सारे के प्रयोग लास्ट में ट्रिक के साथ बताऊंगा मैं, ठीक है, यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ये क्वेश्चन अच्छा है थोड़ा सा। एकल इंडक्शन मोटर की रनिंग वाइंडिंग, देखो प्रतिरोध से संबंध पूछा इसने, देख लो बीच क्या संबंध होता है बता देता हूं मैं आपको। एक होती है स्टार्टिंग वाइंडिंग और एक होती है रनिंग वाइंडिंग। कौन सी वाइंडिंग होती है? एक स्टार्टिंग और एक रनिंग। स्टार्टिंग यानी स्टार्ट में बंदा क्या होता है? पतला होता है, तो आप कहोगे पतला तार प्रयोग होता है, और पतला तार है तो यानी इसका क्या होगा, तार का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल जो है वो कम होगा, और कम होगा तो उल्टा हो जाता है, प्रतिरोध क्या हो जाता है ज्यादा, आर ज्यादा हो जाता है इसका, ठीक है। इंडक्टेंस जो होता है, ठीक है ना, वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, यानी इंडक्टेंस क्या इसका कम है, इंडक्टेंस कम होता है। बाद में बंदा क्या हो जाता है, मोटा हो जाता है, जैसे जैसे उम्र है तो मोटा हो जाता है, तो मोटा तार यूज होता है इसके अंदर, और इसका प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है। और ये इंडक्टेंस जो होता है इसका ना, वो क्या होता है, ज्यादा होता है। इंडक्टेंस क्या होता है, ज्यादा होता है। ये गहराई में स्थापित की जाती है, ठीक है ना, ये ऊपरे वाले हिस्से में स्थापित की जाती है, ऊपरी हिस्से में स्थापित की जाती है। तो ये स्टार्टिंग और रनिंग के दो कारण है, ठीक है। तो आप बता दीजिए रनिंग कम स्टार्टिंग ज्यादा, ठीक है। तो प्रतिरोध, दोनों का प्रतिरोध बराबर नहीं होता, दोनों का प्रतिरोध तो बराबर होता है, तो यहाँ पे आप लिखते हो दोनों का प्रतिरोध बराबर होता है, इंडक्टेंस बराबर होता है, ठीक है। रनिंग वाइंडिंग का प्रतिरोध कम होता है और स्टार्टिंग वाइंडिंग का अधिक होता है, तो बी ऑप्शन जिसका है वो सही है, बाकी आगे तो ठीक है उल्टा दिया होगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन, क्योंकि रनिंग वाइंडिंग का जो आर है वो कम होता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग का जो आर है वो क्या होता है, ज्यादा होता है, प्रतिरोध क्या होता है ज्यादा, क्योंकि पतली तार का प्रयोग करते हैं और पतली तार का प्रतिरोध ज्यादा होता है। वॉच रनिंग में मोटी वायर कम टर्न, resistance कम, वाह जी वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सजीव, सोनिया, अनिल, सुरेंद्र, मोनू, कपिल, विक्की, कपिल, बहुत बढ़िया जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान आपको जल्द ही कामयाबी दे और बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको सेट करे। ऐसे होती है जी, इस पे एक अलग से वाइंडिंग होती है, ये वाइंडिंग है, ठीक है ना। और इस पे जो है एक अलग से लगा दिया मैंने ये, तो ये दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है क्या, दिखाई दे रहा है जी। ये रोटर है, ठीक है। रोटर किस तरफ घूमेगा, अनशेडेड टू शेडेड, तो ये शेडेड रिंग होती है, क्या होती है इसको शेडेड रिंग कहते हैं। और शेडेड रिंग किसके लिए बनी होती है, तो आपको पता होना चाहिए, शेडेड रिंग जो होती है कॉपर की बनी होती है। किसकी बनी होती है, कॉपर की। इसका कनेक्शन नहीं होता, इसमें ईएमएफ पैदा होता है, ठीक है ना। इसमें प्रेरणन सिद्धांत से क्या होता है, ईएमएफ पैदा होता है, ठीक है। जो फ्लक्स क्या करेगा, इधर से फ्लक्स आ रहा है, कुछ फ्लक्स इसको काटेगा तो इसमें ईएमएफ पैदा हो जाएगा, ठीक है। जिसके कारण मोटर में यहाँ पर जो होगा वो फ्लक्स कम हो जाएगा और इधर से ज्यादा होने के कारण मोटर क्या होगी, ये घूमेगी। तो मोटर की दिशा, मोटर की दिशा जो है किससे होती है, नॉन शेडेड, नॉन शेडेड से शेडेड की ओर होती है। हमेशा क्या होती है, नॉन शेडेड से शेडेड पोल की ओर इसकी दिशा होती है, नॉन शेडेड से बड़े से छोटे की ओर होती है, ठीक है। इसकी बनाने के बाद, बनाने के बाद इसकी दिशा का परिवर्तन नहीं किया जाता, बनाने के बाद दिशा परिवर्तन नहीं होता, इसका दिशा परिवर्तन नहीं होता, परिवर्तन नहीं होता। भाई आप सोचते हो भी इसकी दिशा बदल दी जाए, घूर्णन दिशा बदल दी जाए तो इसकी दिशा में परिवर्तन नहीं किया जा सकता बनाने के बाद, ठीक है। तो नॉन शेडेड से शेडेड की ओर, कॉपर होती है, इसके अंदर ईएमएफ पैदा होता है प्रेरणन सिद्धांत से, और जिसके कारण इसमें फ्लक्स की कमी आती है और यहाँ आने पर मोटर रोटर की ओर घूमना शुरू कर देती है। तो ये मुख्य वाइंडिंग है और ये शेडेड रिंग है।
ठीक है, ठीक है। और शेडेड, शेडेड का मतलब छाया यार, छाया ध्रुव, शेडेड पोल, यानी एक छोटा सा एक परछाई की तरह इसके साथ होता है। और एक बटा तीन भाग होता है इसका, क्या होता है, मेन पोल का एक बटा तीन भाग होता है। तो ये देखो ये क्या लगाई हुई है, एक रिंग लगाई हुई है, ठीक है। तो ये काम बताइए, ये देखो मुख्य वाइंडिंग की गई है, इंक्रीज द दक्षता बढ़ाएँ, निरंतर गति बनाएँ, रोटर के घुमाव शुरू करें और चुंबकीय क्षेत्र को मजबूत करें। तो ये क्या करता है, सी जिसका है वो सही है, ठीक है ना, सी जिसका है वो सही है, क्लियर है। यानी मोटर में घुमाव पैदा करने के लिए बनाई जाती है, अगर ये नहीं होगा तो सबसे मुश्किल इसकी दिशा परिवर्तन होती है। दिशा परिवर्तन करने के लिए पोल्स को आगे के पीछे और पीछे के आगे करके कर सकते हैं। मतलब बनावट के बाद, मैंने ये शब्द कहा है बनाने के बाद इसकी दिशा परिवर्तन करना संभव नहीं है। अब पोल को हिला तो सकते नहीं, आप अंदर जाएँगे, ठीक है, रोज पोल बदलेंगे, यानी सीधा सप्लाई वप्लाई से नहीं बदला जा सकता। तो बनावट के बाद, बनावट से पहले तो किया जा सकता है, इसको बदल दो, ऐसे कर दो, इधर घूमनी शुरू हो जाएगी, ठीक। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, उसकी मैं दो बातें और बता देता हूँ। सबसे कम पावर फैक्टर हो तो इसका सबसे कम दक, कम दक्षता होती है। क्या होती है इसकी? कम दक्षता होती है। दक्षता बढ़ाएगा कैसे? दक्षता कम होती है और पाँच से पैंतीस परसेंट दक्षता मानी जाती है इसकी, ठीक है ना। और सबसे कम टॉर्क होता है, कम टॉर्क होता है, तो कम टॉर्क इसका होता है। और छोटे मतलब खिलौने विलौने के अंदर इसका प्रयोग किया जाता है, छोटी छोटी मोटरों के अंदर, ठीक है, छोटे वो टेबल फैन में भी इसका प्रयोग किया जाता है। हम्म, बहुत कम टॉर्क होता है, बहुत कम दक्षता होती है। <laughs> अच्छा, लो स्पीड होती है, बहुत छोटी छोटी मोटरें होती है, उनमें प्रयोग किया जाता है। स्टार्ट इंडक्शन रन मोटर के रोटेशन, रोटेशन को अगर चेंज करना है, रोटेशन की दिशा में परिवर्तन करना है तो क्या करेंगे? दिशा में परिवर्तन हम दो तरीके से कर सकते हैं। या तो हम स्टार्टिंग वाइंडिंग है उसके टर्मिनल बदल दें, उसको उल्टा कर दें, ठीक है, या रनिंग वाइंडिंग के टर्मिनल बदल दें, दोनों एक दूसरे से बदल दें, मतलब दोनों एक साथ बदलेंगे तो दिशा में परिवर्तन नहीं होगा, याद रखना। एक बदल दें, या तो रनिंग या स्टार्टिंग वाइंडिंग के, ठीक है। तो इसमें ऐसा आंसर दिया होगा। आपूर्ति टर्मिनल को बदलकर, आपूर्ति टर्मिनल को आप मोटर को ऐसे डालो चाहे ऐसे डालो, पॉजिटिव या फेज और न्यूट्रल किसी में देते हो, कभी दिशा बदलती है क्या? पानी वाली मोटर उल्टी हो जाती है क्या? नहीं होती ना।
नहीं होती, याद रखना, ठीक है। तो टर्मिनल को बदल के नहीं किया जा सकता, ए जिसका है वो एक बार गलत कर ले अपने को। By changing the capacitor connection, capacitor के कनेक्शन चेंज करने से कुछ नहीं होता, क्योंकि एसी मोटर है और कैपेसिटर जो होता है वो नॉन पोलराइज्ड होता है, यानी अध्रुवीय होता है, उसमें ध्रुव होता ही नहीं। आप कोई सा ऐसा किसी तरफ लगा दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप, आप पंखे के अंदर लगाते हैं, कोई आप देख के लगाते हो कि अभी इसमें लगना चाहिए इसमें लगना चाहिए, तो ये क्वेश्चन भी आंसर गलत हो जाएगा। कॉमन सेंस यूज करो थोड़ा सा। मुख्य वाइंडिंग टर्मिनलों को आपस में बदल कर, यानी रनिंग वाइंडिंग जो है, ठीक है ना, इंटरचेंज कर दो उसके रनिंग वाइंडिंग, मेन वाइंडिंग को ही रनिंग वाइंडिंग कहते हैं, मेन वाइंडिंग को क्या कहते हैं, रनिंग वाइंडिंग कहते हैं, ठीक है ना, रनिंग वाइंडिंग कहते हैं। तो उसके टर्मिनल को चेंज करके की जा सकती है, लेकिन उसने केवल लिखा होता तो ये भी गलत हो जाता, ठीक है। By the interchanging both main and, दोनों को करोगे तो वही दिशा में, एंड कहा इसने, इस शब्द पे ध्यान दो। यहां पर वो कहता है या, तो ऑप्शन कौन सा हो सकता था हमारा, डी हो सकता था। या कह देता तो ऑप्शन क्या, एक शब्द बदल देता और लिख देता तो हमारा ऑप्शन डी भी हो सकता था, लेकिन उसने कहा है और, दोनों का बदल दो कि दिशा सेम रहेगी, तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा इसका। या तो स्टार्टिंग वाइंडिंग बदल दो या रनिंग वाइंडिंग बदल दो, दिशा में परिवर्तन करना है तो। मजा आ रहा है क्या, स्वाद आ रहे हैं क्या क्वेश्चन करने में? क्वेश्चन थोड़े से बढ़िया है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन इतने करवा रखे हैं आपको, इतने क्वेश्चन करवा रखे हैं, अगर थ्योरी आपने ढंग से पढ़ी है, ठीक है ना, थ्योरी ढंग से पढ़ी है आपने, और उसके बाद सारे जितने क्वेश्चन करवाए हैं ना उनको देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, बस बेड़ा पार है। जितना करवा रखा है और करवाएंगे बेड़ा पार है, कोई नहीं रोक पाएगा। किस एकल कला मोटर की टेप फील्ड स्पीड कंट्रोल विधि, tape field speed, tape field, field के अंदर, फील्ड के अंदर देखो एकल कला है, एकमात्र ऐसी मोटर है, ठीक है ना, एकमात्र ऐसी मोटर है जिसके अंदर फील्ड के अंदर हम टेप कर सकते हैं। वो कौन सी मोटर है, यूनिवर्सल मोटर, जिसके फील्ड और स्टेटर जो है यानी रोटर के अंदर भी सप्लाई होती है, बाकी में क्या होती है, बार बार सप्लाई होती है। तो ये ऐसी सीरीज मोटर है। तो ऐसा याद करो, दिमाग में डालो भी, फील्ड के द्वारा यानी फील्ड को कंट्रोल करके हम, यानी रोटर से टेपिंग निकाल के हम किसको कंट्रोल किया जा सकता है। क्लियर है? तो ये यूनिवर्सल मोटर को, ठीक है ना, क्या किया जा सकता है, यूनिवर्सल मोटर। और मिक्सर के अंदर लगा ली होती है ना, ऐसे एक आप होता है, इसको स्पीड बढ़ाने घटाने के लिए आप क्या यूज करते हो, वो यूनिवर्सल मोटर ही आपके घर में उसको आप करते हो ना, तो वो फील्ड टेप विधि है, टेप फील्ड है कंट्रोल, स्पीड कंट्रोल विधि है, ठीक है। शेडेड पोल, ठीक है, क्योंकि बाकी के कोई फील्ड में सप्लाई नहीं होती।
खाद मिक्सर, देखो अब है ना, अब देखो, अब मैं सारे बता देता हूँ। यूनिवर्सल मोटर के बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो सारे के सारे यहाँ कवर कर देता हूँ मैं उपयोग के। आप जैसा चैप्टर वाइज सब जो करवाते हैं आप ही वो करवाएंगे तो फिर उसमें फर्क हो जाएगा, थोड़ा सा ए हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत। अब मेरे को ये बताइए ये कहाँ कहाँ यूज करती है, एक लंबा सा कमेंट लिख के भेजो, इतने मैं बताता हूँ आपको एक, ठीक है। यूनिवर्सल मोटर की जब बात करते हैं ना, यूनिवर्सल का मतलब होता है सर्वव्यापी, ठीक है ना। इसका प्रयोग हम ग्राइंडर के अंदर भी करते हैं, ठीक है ना, ग्राइंडर के अंदर, ठीक है, मिक्सर के अंदर। देखो आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें बताऊंगा मैं, ठीक है। किसके अंदर? मिक्सर के अंदर, ठीक है। वैक्यूम क्लीनर, वैक्यूम क्लीनर, ठीक है ना। और जो आपकी होती है ना सिलाई मशीन, सिलाई मशीन, ठीक है। कई बार ये लिफ्ट में भी आ जाता है, लिफ्ट, ठीक है ना। कई बार रेलवे के अंदर, रेलवे में वैसे तो होती तो है रेलवे में, ठीक है। ट्रैक्शन मोटर जो होती है ना, ट्रैक्शन मोटर वो डीसी प्रकार की होती है, वैसे सीरीज मोटर होती है ना, तो रेलवे के अंदर, ठीक है। रेलवे लोको के अंदर लिख दे वो, तो रेलवे लोको क्या होता है, इंजन को कहते हैं लोको, पायलट कहते हैं ना लोको, ठीक है। तो ये होता है, क्लियर है। तो ग्राइंडर, मिक्सर, वैक्यूम क्लीनर, सिलाई मशीन, लिफ्ट, रेलवे, और कोई आया है क्या, याद है क्या? हेयर ड्रायर, एक याद रखना, हेयर ड्रायर। अगर ऑप्शन में ये यूनिवर्सल मोटर है तो इसके साथ जाओगे, नहीं तो शेडेड पोल जो होती है वो भी इसके अंदर यूज होती है, शेडेड पोल, ठीक है ना। Hair dryer, drill, electrical drill, electric drill जो होती है उसके अंदर भी इसका प्रयोग होता है। क्लियर है? चाय पी सकते हो आप रे खींचने के लिए। वैसे रेलगाड़ी में डीसी प्रकार की होती है पच्चीस हर्ट्ज की, उसको हम एसी प्रकार, लड़की की आईडी, चाय पी सकते हो। तो ये याद कर लेना, जहां पर ज्यादा स्पीड की आवश्यकता है। अब नहीं रट्टा नहीं मारना, हेयर ड्रायर चलाते हो उसकी कितनी स्पीड होती है उसे बंद करना पड़ता है, बार बार लगातार नहीं चलाना चाहिए। मिक्सी चलाते हो, वैक्यूम क्लीनर वो जो मतलब क्या करता है, बहुत ज्यादा मिट्टी को अपनी तरफ खींचता, बहुत स्पीड होती है उसकी, ठीक है। रेलवे की भी, भी होता है। रिलाई सिलाई मशीन, आप जैसे बटन वो दबाता है ना, जैसे पैर से सिलाई मशीन में दबाता है, बूम एकदम से स्पीड उठती है, ठीक है। तो सारे के सारे ग्राइंडर उसको ही बोलते हैं। तो मिक्सर के अंदर यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग किया जाता है। बस सारी मोटर लास्ट में ट्रिक के साथ।
हेलो फ्रेंड, चाय पी लो, हैं चाय पी लो भैया। डेनियल, डेनियल सेल, हैं सरकारी चाय पियेंगे, सरकारी चाय कहीं नहीं मिलती भैया, बहुत एलम लगने पर अपने पैसे की चाय पीनी पड़ती है, ठीक है। सरकारी सुरकुरी नहीं मिलती कहीं बहम हो। सरकारी कम से कम, कम से कम आप बावन सौ या चौवन सौ पे ग्रेड की नौकरी लगते हो ना, तब जाके चाय बनाने वाला मिलता है आपको कम से कम। ये तो चौबीस सौ की है। एकल चरण प्रेरण मोटर की स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग के लिए बीच कोणीय विस्थापन क्या है? तो सबको पता ही है तो यार, कितना होता है? नब्बे डिग्री। बहुत आसान क्वेश्चन था, प्यारा था, लेकिन ये बता दो। हिस्टेरिसिस मोटर, यूनिवर्सल मोटर को जब हम एसी में बदलते हैं तो बहुत चीजें हमें एयर गैप कम करना पड़ता है, ठीक है ना, जो आपका अभिलक्षण है उसको कम करने के लिए भी बदलाव करने पड़ते हैं, ब्रुश का हाई प्रतिरोध थोड़ा सा करना पड़ता है, तो अलग अलग चीजें बहुत बदलाव करने पड़ते हैं, वो तो फिर थ्योरी में समझाए जाते हैं, बीस पच्चीस मिनट का काम है। ध्वनि रिकॉर्ड उपकरण के लिए हिस्टेरिसिस मोटर उपयुक्त क्यों किया जाता है? ध्वनि रिकॉर्ड में देखो हिस्टेरिसिस मोटर है ना, एक तो तुल्यकाली मोटर है, ठीक है, सी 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 आ रहा है भैया, सी। देखो हिस्टेरिसिस मोटर एक तो तुल्यकाली मोटर है, याद रखना, क्या होती है? तुल्यकाली। और उसका जो रोटर बना होता है ना, रोटर बताओ क्रोम स्टील का बना होता है, किसका बना होता है? क्रोम स्टील का बना होता है। किसका बना होता है? क्रोम स्टील, ठीक है। हिस्टेरिसिस रिंग लोग होती है और ये सिद्धांत पे काम करती है, हिस्टेरिसिस सिद्धांत, या ये जो है eddy current loss, eddy current loss वह हिस्टेरिसिस लॉस के सिद्धांत पे काम करती है।
लॉस को हम प्रयोग में करते हैं, ठीक है ना। और इसका जो रोटर होता है स्मूथ होता है, बिल्कुल चीकना होता है, स्मूथ होता है, खांचे रहित होता है, खांचे रहित होता है, खांचे रहित होता है। तो ये क्या नहीं करती, तो ये रोड ये एक तुल्यकालिक गति से चलती है। कौन सी मोटर है ये? तुल्यकालिक गति से चलने वाली मोटर है, तो एक स्पीड से चलती है, ठीक है। और आवाज इसमें बिल्कुल भी नहीं होती, बिल्कुल भी आवाज नहीं होती। तो आवाज अगर हो जाए तो इसका प्रयोग कहाँ करेंगे, आवाज नहीं है तो इसका प्रयोग करेंगे एक तो एक स्पीड से, जैसे आपने टेप रिकॉर्डर के अंदर कैसेट चलाते हैं पहले, तो अगर वो तेज हो जाती कभी कर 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 कचर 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 कर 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 ऐसे हो जाती, ठीक है ना। तो यानी इस मोटर का प्रयोग वहां करते हैं जहां पर एक्स्ट्रा ध्वनि की आवश्यकता न हो, भी ध्वनि आएगी तो कार्य में विघ्न डालेगी, तो ऐसी जगह टेप रिकॉर्डर के अंदर इसका प्रयोग करते हैं। कहाँ करते हैं? टेप रिकॉर्डर। और कहीं पे भी दिया गया है इसका प्रयोग घड़ियों के अंदर भी किया जाता है, विद्युत घड़ियों के अंदर, ठीक है। तो हिस्टेरिसिस मोटर का प्रयोग ध्वनि उपकरण, विद्युत घड़ी और टेप रिकॉर्डर, लिख लो। इसका प्रयोग कहाँ करते हैं? ध्वनि उपकरण, ध्वनि उपकरण, ठीक है ना, टेप रिकॉर्डर, टेप रिकॉर्डर, ठीक है ना। और इसका प्रयोग करते हैं हम विद्युत घड़ी के अंदर भी, विद्युत घड़ी, विद्युत घड़ी में दो प्रकार के मोटर प्रयोग होते हैं, शेडेड भी और विद्युत घड़ी में हिस्टेरिसिस भी। तो ये नॉइज लेस ऑपरेशन करती है भैया, बहुत ही आवाज नहीं करती है। तो इसका रोटर किससे बना होता है? राजेंद्र भाई प्रणाम, भाई प्रणाम, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, आप पधारे हो, आपका शायद दिल से, तहे दिल से धन्यवाद करते हैं भी आप यहाँ पधारे हो और आपका स्वागत है सभी का। इस तरीके से आप आते हो, हमारा जोश बढ़ाते हो, हमें सपोर्ट करते हो, ठीक है, प्यार है आपका। बस ऐसे क्लास लेना संभव नहीं हो पाता। पंपों के लिए मोटर का प्रयोग करते हैं, घरेलू पंप जो होते हैं ना, यानी डोमेस्टिक वाटर पंप जो होते हैं, उनके लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो एक मैं लिखता हूं कैपेसिटर स्टार्ट मोटर, क्या होती है? कैपेसिटर है स्टार्ट मोटर, ठीक है। वाटर कूलर में, वाटर कूलर में किसका प्रयोग होता है? इसका प्रयोग होता है, ठीक है ना। और प्रिंटिंग प्रेस में, प्रिंटिंग प्रेस में, ठीक है, किसका प्रयोग होता है? इसका प्रयोग होता है। और इसका प्रयोग घरेलू पंप के अंदर भी, आप घर को के अंदर पंप होता है ना, घरेलू पंप के अंदर भी क्या होता है, इसका प्रयोग किया जाता है। तो वो होती है आपकी capacitor start motor. D option जिसका है वो सही है, बी है जो गलत है, ठीक है। यूनिफॉर्म एयर गैप होता है, बहुत बढ़िया। सिलेंड्रिकल रोटर होता है, बहुत ही बढ़िया। सुनील कुमार हिस्टेरिसिस मोटर की बात कर रहे हो आप, है ना, इसकी बात नहीं कर रहा वो, हिस्टेरिसिस की बात कर रहा है। तो याद कर लेना, ठीक है ना। वाटर कूलर प्रिंटिंग प्रेस याद ना रहे तो याद कर लो। बोलो जी संध्या, संध्या स्टार्ट में कम ठंडा पानी पी, कम ठंडा पानी पी, याद कर लो, ठीक है ना। पीती कर लो, पीती स्टार्ट में कम ठंडा पानी पीती, अब छी छी कर रही है, मान लो जुकाम हो गया संध्या को बेचारी को, ठीक है, तो संध्या को बोला गया अभी संध्या स्टार्ट में कम ठंडा पानी पीती, तो मान लो संध्या मतलब संध्या रितर स्टार्ट मोटर, संध्या रितर स्टार्ट मोटर, ठीक है, कम कंप्रेसर, याद कर लो कंप्रेसर, क्या करना है कंप्रेसर। बताइए कैसी लगी ट्रिक, कोशिश की है। ठंडा पानी कहाँ होता है, वाटर कूलर, कहाँ होता है वाटर कूलर, ठंडा पानी वाटर कूलर। पी से पीटी प्रिंटिंग, पीटी प्रिंटिंग प्रेस में। ट्रिक कैसी लगी ये बताओ, ठीक है। संध्या स्टार्ट में कम ठंडा पानी पीती, जो बहुत मुश्किल से बनी थी भैया, ठीक है। संध्या स्टार्ट में कम ठंडा पानी पीती, पानी की मोटर घरों में वो भी है, हो सकता है कुछ हेल्पफुल रहे, कोशिश की है, ठीक है ना, ट्रिक बनाने की कोशिश की है वो। और किसी के पास भी कोई ट्रिक है भी, कोई भी जो याद नहीं होता उस सौदे की ट्रिक है, तो इस नंबर पे भेज दो आप, ठीक है ना। अच्छी ट्रिक लगी और महसूस अच्छा हुआ तो आपको करवा देंगे, जोड़ देंगे, क्योंकि थोड़ा सा वो है। <laughs> संध्या की जगह तो संध्या की जगह सोनिया कर देते तो सोनिया सोनिया फिर कर देते तो दिक्कत हो जाती, फिर संध्या रितर स्टार्ट नहीं हो पाता है ना, संध्या रितर नहीं, फिर सोनिया स्टार्ट होता, ठीक। यूनिवर्सल मोटर, किस प्रकार की मोटर कम टॉर्क होता है? देखो कम टॉर्क किस में होता है, यूनिवर्सल में अच्छा टॉर्क होता है, कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर रन में सबसे ज्यादा टॉर्क होता है इसमें, है ना, ज्यादा टॉर्क होता है। Capacitor start induction run motor और resistance स्टार्ट सबसे कम किसमें, स्प्लिट फेज, इसको क्या बोलते हैं आप, स्प्लिट फेज के और resistance स्टार्ट रन मोटर भी कहते हैं। इसमें कैपेसिटर नहीं लगा होता और इसमें सिर्फ सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगा होता स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में, ठीक है। तो इसका स्टार्टिंग टॉर्क है वो क्या होता है, बहुत कम होता है। क्या होता है, बहुत कम होता है, ठीक है सर। छोटे वाटर कूलर में शेडेड पोल, <laughs> छोटा किताब छोटा आंसर दिया हुआ है। अच्छा देखो ऐसी जो है, ऐसी मोटरें जो है एक यूनिवर्सल मोटर को छोड़ के बाकी start capacitor split phase, split phase तो सभी में होती है क्योंकि ये शुरू में बनाई गई मोटर थी, उसको आगे आगे करके अच्छा बनाया गया। आज तक क्वेश्चन नहीं आया तो आप इसको करते नहीं है कितना स्टार्टिंग टॉर्क होता है, तो क्वेश्चन आज तक बना ही नहीं है और बनने की संभावना भी नहीं है। और आपकी जो अरिहंत की बुक आती है कितनी बड़ी आती है, 600-700 पेज की है, वो सारी खंगाल ली मैंने। एक अलवाणी की बुक आती है वो भी खंगाल ली मैंने। तो इसमें जो चीजें नहीं दी होती उसको हम नहीं डिस्कस करते।
स्प्लिट कला मोटर में अपकेंद्री स्विच का क्या काम है, ठीक है ना, अति धारा से बचाता है। दोबारा क्वेश्चन आ गया देखो, मेंटेन कांस्टेंट स्पीड, मोटर के ओवरलोडिंग से बचाता है। शुरुआती वाइंडिंग को देखो ऑप्शन बदला हुआ है, शुरुआती वाइंडिंग को 70 से 80% से तोड़ता है और पहले क्या करता है, जोड़ता है। इस स्पीड से पहले तो जोड़ के रखता है, उसके बाद में तोड़ता है। Make and break the starting winding from the supply, ठीक है ना, सप्लाई तोड़ने का काम करता है। सबको पता चल गया। सेंट्रीफ्यूगल स्विच कहाँ लगा होता है सबको पता चल गया। बताओ प्रैक्टिस बढ़िया से चल रही है। मनोज राठौड़, खालिद खान, राजीव बटोए, बटोए है क्या भाई, बता दियो यार, हिंदी में लिख के बताओ, कहीं फिर कहो जी शब्द मेरा गलत ले लिया, मुझे गुस्सा आ गया, मैं तो आज ही आपका चैनल अनसब्सक्राइब कर रहा हूँ, ठीक है ना, और लाइक कभी नहीं करूँगा, मैं तो डिसलाइक करूँगा रोज़ की रोज़, जैसे ही आपका नोटिफिकेशन आएगा ना तो मैं डिसलाइक करूँगा। एक बंदा है, एक बंदा है, केवल एक बंदा जो हर वीडियो को डिसलाइक करता है, बहुत प्यारा है वो यार, ठीक है, कितना प्यारा होगा वो, मतलब अपना ख्याल रखता है, डेली आता जरूर है, ठीक है ना। एक को आवत है लेकिन मैं नहीं कहूँगा उसको, गलत हो जाएगी वो ना, ऑफलाइन में कह देता वो, मैं ऑनलाइन में नहीं कहूँगा, रिकॉर्ड हो जाती है। एक बार मैंने सोमरस कह दिया था साइंस की क्लास में, कमेंट आ गए। देखो भाई गाना चल रहा है सर, बटेऊ खो गया रे, बटेऊ कड़क हो गया। देखो शेडेड पोल मोटर है, इसको छायांकित मोटर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? छायांकित मोटर भी कहते हैं, आच्छादित पोल भी कह देते हैं, ठीक है ना। शेडेड का मतलब होता है छाया। तो यूजिंग रिंग ऑन पोल, ध्रुव पर छल्ले का उपयोग किया जाता है। पंखों में स्टार्टिंग टार्क का उत्पादन कैसे करें? घुमावदार सर्किट संधारित्र का प्रयोग किया जाता है। स्विच के द्वारा रोटर की वाइंडिंग को बदला जाता है। स्विच के द्वारा फील्ड कॉइल को वाइंडिंग में इंटरचेंज किया जाता है। शेडेड पोल के अंदर हम क्या करते हैं सबको पता है भी ये आपका पोल है जी, ये पोल है, और इसके अंदर हम किसका यूज करते हैं, यहाँ पर शेडेड रिंग का प्रयोग करके हम इसको क्या करते हैं, स्टार्टिंग टार्क पैदा करते हैं, ठीक है ना। तो ए ऑप्शन हो जाएगा।
कौन तो कौन होगा भाई, है? तो इसका ए ऑप्शन हो जाए, कौन होगा? आपकी तरह पढ़ने वाला ही है, लेकिन हो सकता है चेहरे से नफरत हो, आवाज से नफरत हो, कंटेंट से नफरत हो, लेकिन कंटेंट से नफरत होती तो डेली नहीं आता, ठीक है ना। चेहरे से ही नफरत है उसको या और चीज से नफरत है। वीडियो डेली देखता है, पूरी देखता है, ऐसा नहीं है पूरी नहीं देखता, ठीक है। लेकिन रोटेटिंग में शेडिंग रिंग द्वारा, हाँ तो शेडेड रिंग जो कॉपर की बनी होती है उसके द्वारा शेडेड रिंग यानी शेडेड पोल पे रिंग की जाती है ना। नहीं पता नहीं, कुछ चीजें उजागर नहीं करनी चाहिए, ठीक है, कुछ चीजें बताई नहीं जाती है। पंखा मोटर सर्किट में एक दो मिल जाएंगे, आप किसी भी ग्रुप से जुड़े हो, आप किसी से ग्रुप से जुड़े होंगे, कोई ना कोई मतलब डिस्कशन क्यूज वगैरह, उनमें एक बंदा या दो बंदे ऐसे होंगे जो मेरा नाम लेते ही उनकी मिर्ची लग जाती है, ठीक है। <laughs> एक दो बंदे ऐसे हो जाते होंगे भाई, एक दो नाम लेते ही मिर्ची लग जाती है, कोई दूसरे सर है उनके नाम से मिर्ची लग जाती है, ठीक है, यानी उनका पढ़ा पढ़ाया खराब हो जाता है। तो वो अलग तरीके के बंदे होते हैं भैया, ठीक है। सर्किट में स्थायी संधारित्र का प्रयोग करने का कारण क्या है? पंखे में संधारित्र का प्रयोग करने का कारण क्या है? ठीक है, तो गति नियमन करना, बिजली कम खपत करना, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। Split splitting phase of torque, torque के लिए कला का विभाजन करना, अच्छा कंट्रोल इलेक्ट्रिकल इंटरफेस, ऐसा नहीं है। सी ऑप्शन जिसका भी है सही हो जाएगा, ठीक है। स्प्लिटिंग ऑफ यानी फेज को क्या करना, विभाजित करके टॉर्क पैदा करना, ठीक है। तो टॉर्क पैदा करने के लिए हम स्थायी संधारित्र का प्रयोग करते हैं। संधारित्र यहाँ पर एक फेज को दो फेज में बांटने का काम करता है ना, एक फेज को किसने दो फेज में बांटने का काम करता है। टॉर्क के लिए कला विभाजन सिर्फ इसी मोटर में। अच्छा, कुछ आदमी गुस्से में रहकर प्यार करते हैं, जैसा भी हो प्यार होना चाहिए। मतलब एक याद रखना, दो प्रकार की पॉजिटिविटी होती है। अगर कोई याद ना करता हो तो किसी से उधारे पैसे लेके मतलब बैठ जाओ, ठीक है, डेली याद करेगा, डेली याद करेगा, डेली खबर लेगा। और एक किसी के बारे में आपको जानना हो, किसी के घर की हर मिनट की खबर लेनी हो, मुझे पता है एक एक मिनट की खबर चाहिए तो आप दस पंद्रह हजार रुपए किसको दे दीजिए जो लौटाने ना हो उसको, तो आपको रोज बता देगा। जैसे ही फोन करोगे, आज हमारी कुत्ती बीमार है, ठीक है, आज हमारी भैंस बीमार है, ठीक है, आज मैं हॉस्पिटल में हूँ, आज मेरी मैडम हॉस्पिटल में है, आज मेरा पापा हॉस्पिटल में है, ठीक है, आज मैं वहां गया हूँ, आज फलाने के डेथ हो गई है, मतलब इस प्रकार की खबरें आपको अपडेट मिलती रहेगी। ना है तो बता दो ऐसा। <laughs> मैं तो झेल रहा हूँ भाई, मुझे पता है। <laughs> तो ये होता है, ऐसा नहीं है। आप कोई भी कुछ भी लिख दो, अपने आप पढ़ते हैं, हर कमेंट पढ़ते हैं और आपको जवाब भी दे देते हैं। सब, सब टीचरों से अपने को वो है, लगाव है भाई, ठीक है, सब टीचर अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आधी कुंडलन वाइंडिंग जो होती है वो परमानेंट जो आपकी कैपेसिटर वाइंडिंग में की जाती है और वो छत के पंखे के अंदर की जाती है। किसमें की जाती है? छत के पंखे के अंदर की जाती है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है। सजीव कह रहा है हम ऑफलाइन से जुड़े हों, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, हम भी जुड़े हुए हैं, क्लास देखते हैं, हम भी अप्रैल से जुड़े हैं, ऑनलाइन कुछ ऑफलाइन ड्यूटी भी करते हैं, बहुत बढ़िया जी। ऋतिक मैसेज करो इस नंबर पे और आपको मैं नंबर दे दूंगा आप, ठीक है ना। आपकी सेवा में 24 घंटे हाजिर रहते हैं हम तो भैया, हमसे जितना पॉसिबल हो पाता है, जो अपने बाहर की चीज़ें हैं वो तो फिर हम कर ही नहीं पाएंगे, आपके लिए हम 24 घंटे हाजिर रहते हैं। अगर कोई भी स्टूडेंट ये कहते हैं मेरा रिप्लाई नहीं आया, देखो पर्सनली रिप्लाई करता हूँ, एक बंदा हूँ, सारे काम मैं ही करता हूँ भैया, टोटल सारे जितने मैं ही करता हूँ, सिर्फ एक ऐप को छोड़ के, ठीक है, बाकी सारे के सारे। हाँ कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग यूज होती है, लेकिन half coil, concentric winding half coil, ठीक है। स्प्लिट फेज के अंदर भी कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग यूज होती है, half phase. Running winding core के निचले भाग में रखी जाती है, रनिंग वाइंडिंग कोर के निचले भाग में रखी जाती है। आपको पता चल गया, मैंने आपको पहले ही बताया था, रनिंग वाइंडिंग गहराई में स्थापित होती है। कहाँ स्थापित होती है? गहराई में, ठीक है ना। और स्टार्टिंग वाइंडिंग जो है ऊपर स्थापित की जाती है, यानी कम गहराई में स्थापित की जाती है, ठीक है। गहराई में स्थापित होती है प्रेरकत्व बढ़ाने के लिए, इसका resistance तो पहले ही कम होता है, तो प्रेरकत्व क्या करने के लिए, बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो इसका प्रेरकत्व ज्यादा होता है, इसका प्रेरकत्व क्या होता है, कम होता है। इसका resistance क्या होता है, कम होता है। इसका resistance क्या होता है, ज्यादा होता है। प्रेरकत्व इसका क्या होता है, कम होता है, ठीक है। लोग गेट कम प्रतिरोध पाने के लिए, कम प्रतिरोध तो ऑटोमेटिक ही होता है इसका ना, प्रतिरोध को कम बटाया घटाया वो थोड़ी जा सकता है वहां पे, क्योंकि ये तो कांस्टेंट हो गया वहां पे, अनुपात हो गया, ठीक है। गेट लो एंड कम प्रेरणन पाने के लिए, क्योंकि वाइंडिंग करने के बाद तार छोटा मोटा थोड़ी कर दोगे आप, या उसकी लंबाई बढ़ाई, ऐसा कुछ नहीं है। तो get low inductance get high resistance high, D जिसका है वो सही है।
गेट लो resistance, कम प्रतिरोध पाने के लिए। अरे जब वाइंडिंग है, लेकिन ये सही नहीं हो सकता। गेट का इसने लो resistance है इसका, ये कह सकते हैं रनिंग वाइंडिंग का लो resistance होता है, लेकिन ये नहीं कह सकते आप resistance पाने के लिए, क्योंकि अगर वो ये कह देता रनिंग वाइंडिंग मोटे तार की बनाई जाती है किस लिए, तो हम इसका आंसर ये दे सकते थे टू गेट लो resistance, तब हम कह सकते थे इसका कम प्रतिरोध पाने के लिए हम मोटे तार की बनाते हैं, ठीक है ना, मोटे तार की बनाते हैं। समझ में आई बात? ठीक, तो ये होता है इसका, लेकिन बाद में कैसे कर सकते हैं आप, है ना। ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, इसका आंसर बता दीजिए आप। हाँ, हमें सर बेनिफिट बताना है, जो है वो तो है। ग्राय में क्यों एग्जाम जी अब का लिए पढ़े ये टेक्निकल पढ़े सर जी, टोटली कंफ्यूज हैं। रवि कुमार कह रहा है ग्रुप एग्जाम आए गए हैं। भाई जैसा आपको लगे तो आप वो कर सकते हो। इसके लिए एक वीडियो बनाएंगे आप स्पेशल, उसमें डिस्कस करें क्लास के बीच में, फिर बाद में बच्चे वीडियो देखते हैं उनको डिस्टर्बेंस होती है, ठीक है। बाकी बच्चे आंसर दे देंगे आपको। <laughs> ये क्वेश्चन अजीब तरीके का है, ठीक है, अजीब तरीके का क्वेश्चन है, लेकिन इसका आंसर अगर देना चाहें हम तो दे सकते हैं, थोड़ा सा मतलब कॉमन सेंस यूज करके। गलत है चाहे सही है हमें कोई मतलब नहीं, लेकिन ये सेम का सेम क्वेश्चन आ गया तो हम आंसर क्या देंगे, तब दिक्कत हो जाएगी। क्योंकि एक पेपर आया है जिसके अंदर टोटल निम्मी के, टोटल निम्मल यानी 100% के 100%, अभी पेपर हुआ है 100% के 100% क्वेश्चन उसके अंदर, ठीक है ना, जितने क्वेश्चन है वो सारे के सारे निम्मी के कॉपी पेस्ट है, तब क्या होगा रे, ठीक है ना, तो फिर दिक्कत हो जाएगी। दूरी पूछ रहा है, एंगल दे रखा है। अरे जब स्लॉट के बीच में डिस्प्लेसमेंट, पिच का मतलब भी क्या होता है, दूरी होता है, तो स्लॉट के बीच में एंगल से ही दूरी बताई जाती है, स्लॉट से नहीं एंगल से ही बताई जाती है। जब पिच की जब वाइंडिंग की बात करेंगे तो उसके बीच में दूरी एंगल से ही बताएंगे, ठीक है ना। टोटल कितनी दूरी, 360 डिग्री। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो ये निम्मी के, तो थोड़ा सा याद रखो, इसका आंसर कितना दिया हुआ है, 90 डिग्री दिया हुआ है। कैसे, 28 स्लॉट और 14 है, 14 क्या है, ध्रुव है, यानी टोटल स्लॉट है। एक ध्रुव के बीच में कितने स्लॉट है, दो स्लॉट है। एक ध्रुव के बीच में कितने स्लॉट है, दो, यानी ध्रुव 14 है और टोटल 28 है, यानी पूरी वाइंडिंग में 28 स्लॉट है। और ध्रुव कितने बनाए गए, पोल 14 है, तो एक पोल के बीच में कितने ध्रुव, कितने स्लॉट होंगे, दो, ठीक है ना। 14 कोयल वाले सीलिंग, यानी 14 कोयल का प्रयोग किया गया, यानी टोटल इलेक्ट्रिकल डिग्री हम देखें तो कितनी होती है, 360 डिग्री होती है, ठीक है ना। थोड़ा सा अंदाजा लगाएंगे, 360 डिग्री होती है। 14 कोयल वाले सीलिंग फैन में 14 कोयल यूज करनी है हमें, तो स्लॉट की दूरी कितनी होगी बताइए, स्लॉट की दूरी कितनी होगी? तो हमारे पास होता है पोल बटे यानी 180, ठीक है ना, 180, ठीक है। और ये इसने कहा है टोटल की कितनी होगी, 180 होगी, यही होगा। और इसने कहा आधे कुंडलन की, कितने कुंडलन की, आधे कुंडलन की कितनी होगी, इलेक्ट्रिकल डिग्री 180 है तो आधे कुंडलन की कितनी होगी, 90 डिग्री हो जाएगी। इस हिसाब से थोड़ा आंसर दे सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो टोटल इलेक्ट्रिकल डिग्री कितनी, 180, तो कितनी आ जाएगी, 90, आधे की 90। शेडेड पोल जो है, ठीक है, लाइक नहीं बढ़ रहे यार आज तो, क्या चक्कर हो गया, कोई दिक्कत होगी क्या? देखो शेडेड पोल मैं आपको बताता हूं, शेडेड पोल, शेडेड पोल की एक बढ़िया सी बात, शेडेड पोल होते हैं ना, इसका बहुत ही कम क्या होता है, दक्षता होती है, बहुत कम दक्षता होती है और इसकी बहुत कम टॉर्क, यानी सबसे कम अगर टॉर्क पूछ रहा है ना और उसमें शेडेड पोल दिया हो तो इसका ही हो जाता है, ठीक है। तो हेलो हेलो, हाँ जी नमस्कार सर, बिजी हूँ, एक बार बाद में करना। एक तो इनको नंबर कहाँ से मिल जाता है पता नहीं, आई सी आई सी किधर गई सी, फलाना C, H D F C, S B I से क्रेडिट कार्ड ले लो, लोन ले लो। है पोल मोटर का अनुप्रयोग क्या है, ठीक है, कहाँ पर प्रयोग की जाती है। देखो मैं आपको शेडेड पोल बता देता हूं मैं, ठीक है ना। तो ट्रिक है अपनी छाया, छाया कितनी मोटर है, छाया में, ठीक है, क्या करना है, छाया में गड़ा लेना यार, ठीक है, ऐसे थोड़ा सा याद कर सकते हैं आप इसको अगर करना चाहो तो, ठीक है। भी छाया में गड़ा, गड़े को क्या है, गर्म धूप में पड़ा है, पानी ठंडा हो जाए, गर्म हो जाएगा उसमें, तो उस गड़े को क्या कहा है आपने ही कहा है, आप जैसे ने भी छाया में गड़ा लेना यार, छाया में गड़ा लेना यार। बोले जी कैसे, इससे तो हो जाएगा छायाकित यानी शेडेड पोल मोटर, क्या हो गई, छायाकित मोटर, ठीक है ना। छाया में घड़ा, घड़ा से हो जाएगा विद्युत घड़ी, थोड़ा सा हिंट लग जाएगा बस, क्योंकि ये पजल करने वाले क्वेश्चन है। लेना यासी, लेना में आ गया खिलौना, ठीक है ना, खिलौना, और यार से हो गया हेयर, हेयर ड्रायर, बस और कोई बन ही नहीं रही थी, ठीक है। कैसी लगी ट्रिक बताइए। छाया में थोड़ा घड़ा लेना यार, छाया में घड़ा लेना यार, छाया में घड़ा लेना यार, ठीक है। तो विद्युत घड़ी में कौन सी प्रयोग होती है पूछ ले, और खिलौना तो इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है। और hair dryer, hair dryer universal motor भी प्रयोग करते हैं, लेकिन अगर शेडेड पोल का पूछा हो और उसके अंदर दिया ही न हो, और ऑप्शन तो देख लो, ठीक है। तो छाया में घड़ा लेना यार, तो इसमें आ गया हेयर ड्रायर, ठीक है। सीलिंग फैन में परमानेंट कैपेसिटर मोटर होती है। गिल्ला ग्राइंडर में कौन सी होती है बताइए, वेट ग्राइंडर के अंदर भी प्रयोग, सॉरी किलो नहीं होगा, ठीक है। और वॉशिंग मशीन में कैपेसिटर स्टार्ट है, कैपेसिटर रन मोटर का भी प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, कैपेसिटर स्टार्ट, कैपेसिटर। लो जी, और किसी के पास अच्छी ट्रिक है तो भेज दीजिएगा, करवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता भाई। डिस्क ड्राइव के लिए किस प्रकार के मोटर का प्रयोग करते हैं, डिस्क ड्राइव बताइए। हाँ, नॉइजलेस ऑपरेशन के लिए विद्युत घड़ी और दोनों के अंदर देखो हेयर ड्राई। अब यहां पर एक और लिख सकते हो आप, छोटे मेज के पंखे, यहां लिख देवे ना, छोटे मेज के, मेज के पंखे, ये भी दिया हुआ है आपकी बुक के अंदर, छोटे मेज के पंखे में भी इसका प्रयोग किया जाता है वैसे, ठीक है। लेकिन इसका ज्यादातर दो ही क्वेश्चन मेरे को देखने को मिले, हेयर ड्रायर खिलौना, हेयर ड्रायर खिलौना और विद्युत घड़ी। अगर वो डिपेंड करेगा, विद्युत घड़ी में हिस्टेरिसिस मोटर का भी प्रयोग होता है, आप सही कह रहे हो, बताया तो था। स्टेपर मोटर का, प्रतिकर्षण मोटर का, हिस्टेरिसिस मोटर का, रिलक्टेंस मोटर का। तो डिस्क ड्राइव में किसका प्रयोग करते हैं, डिस्क ड्राइव में, ठीक है। तो डिस्क ड्राइव के अंदर, ठीक है, तो डिस्क ड्राइव में हम किसका प्रयोग करते हैं, स्टेपर मोटर का। एक ही क्वेश्चन आया हुआ है स्टेपर मोटर का, ठीक है ना, किसका प्रयोग करेंगे, स्टेपर मोटर का, रिलक्टेंस मोटर का। अब यहां पर हमेशा कंफ्यूज रहते हैं आप, जब भी सिंगल फेज का पूछा जाता है, कुछ मोटरों को छोड़ के कुछ मोटरों में अलग-अलग प्रकार के मोटर, जैसे आपको मैं वाटर कूलर कहूं तो वाटर कूलर में capacitor start capacitor run motor भी प्रयोग होती है। मैं कहूं कंप्रेसर, तो कंप्रेसर में कहीं पे कंप्रेसर में यूनिवर्सल मोटर भी प्रयोग होती है, कहीं पे कंप्रेसर में capacitor start capacitor run motor भी प्रयोग होती है, और कहीं भी कंप्रेसर के अंदर आपकी कौन सी मोटर प्रयोग होती है, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर भी प्रयोग होती है, ठीक है ना। तो फिर हो जाता है कंप्लीट।
डी भी सही है, रिलक्टेंस मोटर का, ठीक है। लेकिन आप एक बात ध्यान रखो, जब ये क्वेश्चन सेम आए तो आप स्टेपर मोटर पे जाओगे, क्योंकि ये क्वेश्चन कहीं से उठाएगा तो वो निम्मी से ही उठाएगा, ठीक है। बस यहाँ पर निम्मी के क्वेश्चन करने का यही फायदा है, जो आपका कंफ्यूजन है ना भी कौन सा करें जी, अगर ये आ जाए तो कौन सा आंसर करें जी, ठीक है ना, भी कौन सा आंसर देना चाहिए सर, तब हम भी कंफ्यूज आप भी कंफ्यूज, तब हम सहारा लेते हैं एनसीईआरटी की तरह निम्मी का। तो ये निम्मी ने दिया हुआ स्टेपर मोटर का, तो आप जाओगे स्टेपर मोटर के साथ, ठीक है। सही है, गलत नहीं है ना, ये तो आसान ही है। स्टेपर मोटर स्टेप के साथ चलती है, ठीक है ना, stepper motor step, stepper motor का प्रयोग भी विद्युत घड़ी के अंदर भी किया जाता है, देखो तो, ठीक है ना, स्टेपर मोटर का विद्युत घड़ी में भी किया जाता है। तो थोड़ा सा याद रखो कुछ चीजें जो इसीलिए क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं, जो आपके डाउट रहते हैं ना, जो मतलब तीन चार क्वेश्चन के डाउट हमेशा रहते हैं, हर चैप्टर में दो तीन क्वेश्चन रहते होते हैं जिनके दो दो तीन तीन आंसर होते हैं, जिनका आंसर हमें क्या देना है तो वो ये बुक ही बता सकती है फिर, ठीक है। क्या हो गया, कमेंट कैसे रुक गए या सांस रुक गई आपकी? ओके, अच्छा B, capacitor start capacitor run motor जो है इस्तेमाल होने वाले सेंट्रीफ्यूगल स्विच का कार्य क्या है? सेंट्रीफ्यूगल, देखो एक बात याद रखना, ध्यान रहे, ये कैपेसिटर स्टार्ट और कैपेसिटर रन मोटर है, ठीक है ना, capacitor start capacitor run motor है, ठीक है, उसके हिसाब से आंसर देना। कहीं disconnect the running winding after, disconnect the starting winding after reach the, disconnect the starting capacitor after the reach the, ठीक है ना, और disconnected the starting running winding. देखो ये यहां पर देखो, ये स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग नहीं करता, पता है ना आपको, ये स्टार्टिंग कैपेसिटर को अलग करता है, जो सी टू प्रकार का बताया था, इलेक्ट्रोलाइट प्रकार का। जब मोटर 70-80% की स्पीड पे पहुंचती है तो centrifugal switch capacitor start capacitor run motor के अंदर क्या कर देता है, क्या करता है, फ्यू जो सी टू लगा हुआ है ना, सेकंड प्रकार का जो आपका कैपेसिटर लगा है उसको अलग करता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग है नहीं करता। आपको मैं थोड़ा सा बता देता हूं, जिसको भी कंफ्यूजन है तो अपने पास डायग्राम आया था थोड़ी देर पहले, capacitor start capacitor run motor का, ये देखो, ये देखो, ये सेंट्रीफ्यूगल हट जाएगा तो स्टार्टिंग वाइंडिंग नहीं हटेगी, सिर्फ ये कैपेसिटर हटेगा, ठीक है ना। तो ये स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग नहीं करता, जो आंसर गलत दे रहे हैं वो ध्यान से देख लो, स्टार्टिंग वाइंडिंग को नहीं, सी टू को अलग करता है सिर्फ और सिर्फ, है ना। मस्त सेशन। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। रे बहुत बढ़िया रे, बहुत बढ़िया जी, ठीक है ना, बहुत बढ़िया, बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हो रे तुम। सेशन सही है, कोई दिक्कत तो नहीं है? आवाज सही समझ में आती है क्या मेरी? ठीक है, हाँ, जिसने बी दिया था देख लो, बी गलत है, ठीक है ना। Capacitor start capacitor run motor के लिए अगर वो कैपेसिटर स्टार्ट मोटर कह देता तब आप कह सकते थे सी वन को भी हटा देता और स्टार्टिंग वाइंडिंग को भी हटा देता है वो। किसी प्रकार की सिंगल फेज मोटर किसी अन्य प्रकार की सिंगल फेज मोटर की तरह तुलना में बहुत अधिकतम सिंगल फेज की बात कर रहा है। मैं सिंगल फेज में इनमें से कौन सी मोटर है, ठीक है ना, जो क्या करती है जिसका स्टार्टिंग टार्क ज्यादा होता है, तो निम्न में से पूछा है इसने, ठीक है ना। यूनिवर्सल मोटर का अच्छा टार्क होता है, बहुत बढ़िया बात है। रिलक्टेंस का कम होता है, प्रतिकर्षण का आरंभ प्रेरणक प्रतिकर्षण, ये भी हो गया इंडक्शन रन मोटर, ये भी ठीक है। Capacitor start induction run motor, capacitor start है और कैपेसिटर रन नहीं है, ये इंडक्शन रन मोटर है, तो इसका क्या हो जाएगा, ठीक है, इसका थोड़ा बढ़िया है, ठीक है, लेकिन इनमें से सबसे बढ़िया जो होगा, ठीक है, वो ये है, ठीक है, इनमें से सबसे बढ़िया जो होगा वो यूनिवर्सल मोटर ही है, ठीक है। और सीधा कैपेसिटर रन मोटर भी कह दे, कैपेसिटर रन मोटर, तो वो भी start capacitor start capacitor run motor को ही क्या कहा जाता है, इंडक्शन रन मोटर भी कहा जाता है, ठीक है। लो जी, बहुत ही बढ़िया जी, बहुत प्यार आपका, इसी तरीके से आप बनाए रखिएगा, सेशन डेली चलेगा आपका, ठीक है। और जितने भी नए हैं ना इस वीडियो के अंदर, सारी वीडियो देख दो भैया, बहुत फायदा होने वाला है, ठीक है ना। तुम पचास भी नहीं देखोगे तो इससे ये नहीं है अभी यहाँ करोड़ों का बिजनेस हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ हमें सिलेक्शन चाहिए। सिलेक्शन का मतलब आप जितने ज़्यादा सिलेक्शन दोगे उतना ही बढ़िया हमें महसूस होगा बस। तो सारी वीडियो देख दो, फायदा होगा। यहाँ पे अब आपको नया तो ये फ्री है, पेड तो है ही नहीं, तो दो की स्पीड से जाके चेप दो सभी की सभी वीडियो को। और मैं बताऊंगा कल का पेपर आपका आईना दिखा देगा भी ये क्वेश्चन क्यों जरूरी है। कल एक पेपर करवाएंगे वो दिखा देगा आपको आईना भी ये क्वेश्चन क्यों जरूरी है, ये जरूरी है आपके हैं बस, ठीक है। और संधारित्र को एकल कला स्थायी, स्थायी संधारित्र मोटर में कहाँ जोड़ा जाता है, ठीक है, कहाँ जोड़ा जाता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ श्रृंखला में, रनिंग वाइंडिंग के साथ संधारित्र एकल सताईस संधारित्र जो होता है उसको कहाँ जोड़ा जाता है? ये मोटर रही भाई लो जी, ये इसकी क्या है, रनिंग वाइंडिंग है, ये रोटर है और ये राज, ठीक है। तो इसके क्या जोड़ा जाता है, इसको श्रेणी क्रम में कैपेसिटर लगा होता है। कहाँ लगा होता है रे? स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में लगा होता है, ठीक है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में लगा होता है, ठीक है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में, ठीक है, सही है। और इतने आंसर सुजीत भाई ऐसे ना किया करो, एक भी आंसर दिया करो यार, ठीक है। रवि, सुशील, गुलशन, रविंदर, संजीव, देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और बेसिक क्वेश्चन आपके क्लियर इसी तरीके से होते हैं। कई बार हम छोड़ जाते हैं, ठीक है ना, हल्के में ले लेते हैं, तो दुश्मन को कभी हल्के में मत लेना चाहिए, ठीक है ना। तो क्वेश्चन है ये दुश्मन ही है आपके, सिलेक्शन खा जाएंगे। टेबल किस मोटर का उपयोग, टेबल पंखे के अंदर किस छोटे छोटे टेबल पंखे दे देता ना वो, अगर छोटे, ठीक है ना, टेबल पंखे में दे देता तो आपका शेडेड पोल भी आंसर हो सकता था, लेकिन इसमें शेडेड पोल ऑप्शन में है ही नहीं है। देखो ये देख लो भैया, अगर वो कह देता छोटे पंखे में, छोटे पंखे में, छोटे मेज के पंखे के अंदर छोटा सा पंखा होता है उसमें इसका आंसर भी आ सकता था, ठीक है ना। यूनिवर्सल मोटर, ठीक है, हेयर ड्रायर जो होता है उसमें भी पंखा ही लगा होता है इस प्रकार से, तो उसका प्रयोग भी कर लेते हैं, ठीक है। बावर धारा, eddy current motor, permanent capacitor motor, तो इसका प्रयोग किया जाता है परमानेंट कैपेसिटर मोटर। तो दो ही चीजें पूछी जाती है। सर एक मेरा सिलेक्शन खा गया, एक बेसिक क्वेश्चन, हाँ ये पक्का है, सिलेक्शन हमेशा बेसिक क्वेश्चन ही खाते हैं, जो ज्यादा पढ़ जाते हैं और आपको ये लगते हैं ये बच्चा बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, ठीक है ना, आपको लाइब्रेरी में लगता है ये बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, क्योंकि इंटेलिजेंट आप तब मानते हो उसको क्योंकि आप किसी से जब क्वेश्चन पूछोगे तो बेसिक तो कभी नहीं पूछोगे। सोच के देखो, अगर आप मेरे से कोई क्वेश्चन पूछोगे तो आप ये पूछोगे क्या करंट की इकाई क्या है, ठीक है, यानी बेसिक क्वेश्चन आप कभी नहीं पूछोगे, वो आपको आते हैं। आप थोड़ा सा हाई लेवल का क्वेश्चन पूछोगे उसका वो जवाब दे भी देता है, लेकिन वो कहाँ गलती कर रहा है ये आपको नहीं पता, फिर भी उसका सिलेक्शन रह गया। बोलो जी बहुत इंटेलिजेंट था, सिलेक्शन रह गया। बोलो जी कारण, बोलो कारण कीटाणु जी। बोले कैसे? बेसिक क्वेश्चन गलत कराया जी, बस यहां मार खा जाता है। इंटेलिजेंट जो बच्चा होता है, बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, बहुत पढ़ाई में होशियार है, वो मार खा जाता है बेसिक चीजों में, ठीक है। तो आप ध्यान रखें, एक एकल कला मोटर, क्योंकि ये क्वेश्चन आप बहुत ही कम बच्चे हैं जो ये पढ़ रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं आइए आइए आइए, मुश्किल क्वेश्चन करवाते हैं, ठीक है, मुश्किल क्वेश्चन के चक्कर में वो बेसिक छोड़ जाते हैं। तो रिवाइंडिंग में कुंडलन हुआ कनेक्शन गलत तरीके से जुड़ा हुआ है तो क्या प्रभाव है?
गलत तरीके से जुड़ा है तो मोटर धीरे धीरे चलेगी, मोटर चलेगी नहीं, ठीक है, मोटर धीरे धीरे चलेगी, मोटर चलेगी ही नहीं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? आईटीआई वाले सारे मास्टरमाइंड है, वो तो मुझे पता है भैया कौन से मास्टरमाइंड है, ठीक है, मास्टरमाइंड है तो ऐसे बता दो मेरे को वोल्टेज, मैं आसान से बेसिक सा क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, ठीक है, वोल्टेज व करंट में अंतर बता दो आप, सही से और बढ़िया लॉजिकल क्वेश्चन का आंसर देना है, बेसिक से बेसिक, इससे बेसिक क्या हो सकता है? चलो वो तो आंसर हो ही गया उसका। मोटर कुंडलन यानी क्या होता है, कोयल अगर ओपन हो जाए तो मोटर चलेगी नहीं, मोटर बढ़ जाएगी, है मोटर बढ़ जाएगी, मोटर के आग लग रही है जो बढ़ जाएगी। है? क्वेश्चन का क्वेश्चन पढ़ो, रीवाइंडिंग कुंडलन गलत तरीके से हुआ है, गलत तरीके से हुआ है तो मोटर नहीं चलेगी भैया। इस क्वेश्चन का आंसर आप क्या दोगे बताओ? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। रिपल्सन मोटर का डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है ना। एक देखो यहाँ पर, ये देखो ये शॉर्ट किया गया है और इसको यहाँ से शॉर्ट किया गया है, तो ये क्या है, कम्यूटेटर होता है। क्या होता है, कम्यूटेटर होता है, ठीक है। G N A M N A जो हो गया, ये क्या है, इसका पोल है, ठीक है, ये लो, ठीक। तो ये कम्यूटेटर रोटर के अंदर, ये देखो इसको शॉर्ट किया गया है, कम्यूटेटर, ये रोटर है, ऊपर वाला क्या है, रोटर है, ये जो है वो कम्यूटेटर है, ठीक। अब ये क्या, कौन सी है, रिपल्सन मोटर है। कौन सी मोटर है, रिपल्सन। तो प्रतिकर्षण मोटर में क्या प्रभाव होता है, यदि चुंबकीय अक्ष दूसरी तरफ स्थानांतरित हो जाए, यानी चुंबकीय अक्ष यहाँ है और इसको मैं स्थापित कर दूं यहाँ, तो क्या होगा, मोटर जिस दिशा में घूम रही थी उसकी उल्टी दिशा में घूमना शुरू कर देगी। चुंबकीय, ये देखो चुंबकीय अक्ष जो है 20 डिग्री पे स्थापित किया जाता है, ठीक है ना। कार्बन ब्रश जो है कितने डिग्री पर स्थापित किया जाता है, 20 डिग्री पर स्थापित किया जाता है, ठीक है ना। चुंबकीय अक्ष के क्या किया जाता है, 20 डिग्री, जिसको हम क्या मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस कहते हैं, ठीक है ना, तो एम एन ए कह देते हैं। उसके क्या किया जाता है, 20 डिग्री पर स्थापित किया जाता है। अगर आप इस अक्ष को अब एंटी क्लॉकवाइज घुमा दो, एंटी क्लॉकवाइज, तो गति कम हो जाती है, याद रखो गति कम हो जाती है। अगर आप क्लॉकवाइज इसको घुमा दो ब्रश को, तो गति बढ़ जाती है, गति क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो गति से इससे ब्रश से हम गति को कंट्रोल भी कर सकते हैं। दूसरी बात, अगर आप टोटली घुमा दो, यानी जो पहले यहाँ था 20 डिग्री और आप इसको 20 डिग्री यहाँ पे कर दो, तो क्या हो जाएगी, गति ही परिवर्तन हो जाएगी, यानी दिशा बदलने पर गति ही परिवर्तन हो जाएगी, ठीक है।
स्टार्ट रिंग टारक, ठीक है, तो will change the दिशा बदल जाएगी। देखो पहला ही ऑप्शन दिया हुआ direction rotation remain the same, same नहीं रहेगी, ठीक है, सेम रहेगी थोड़ा सा, यहां पर कर दो इसको, ठीक है ना, ये लो यहां कर दो, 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 यहां तक, और यहां पर बंदी हो जाएगी। अगर ये दोनों एक दिशा में आ जाएंगे तो, और इसर कर दो, दिशा उल्टी हो जाएगी। लो जी, अरे टाइम हो गया यार, पता ही नहीं चला यार, आपके साथ साथ पता ही नहीं चलता टाइम का, आपको चल जाता है क्या? मैक्सिमम टॉर्क will be पैंतालीस, बीस डिग्री हम जिसे साइड भी घुमाएंगे मोटर उसी तरफ घूमने लग जाएगी। मोटर शुरू होने के बाद अपकेंद्रीय स्विच को डिस्कनेक्ट नहीं किया गया, नहीं किया जाता है तो प्रभाव क्या पड़ेगा? तो अगर आप डिस्कनेक्ट नहीं करते हो तो क्या हो जाएगा बताइए? मोटर की स्टार्टिंग वाइंडिंग फूंक जाएगी, ठीक है ना, स्टार्टिंग वाइंडिंग क्या हो जाएगी, फूंक जाएगी। तो यहाँ दिया motor will be run normally, motor सामान्य रूप से चलेगी, ठीक है, मोटर तुरंत बंद हो जाएगी, स्टार्टिंग वाइंडिंग जल जाएगी, स्टार्टिंग वाइंडिंग में आग लग जाएगी, बचीड़ उठ जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा? ये लाइक बढ़ा दो थोड़े यार, अच्छा लगता है, प्यारा लगता है। लाइब्रेरी में बैठे दो टाइम का पता नहीं चला आपके साथ, तो लाइब्रेरी में बैठे हैं सर तो पता नहीं चला, बहुत बढ़िया। सी सी आंसर दे रहे हैं मनोज कुमार, नरेश, आदित्य, विक्की, अनिल, प्रियंका, विक्की, गुलशन, रवि, मनोज कुमार, सी सही हो जाएगा, स्टार्टिंग वाइंडिंग जल जाएगी। देखो ये क्वेश्चन है, नॉर्मली है, पढ़ लो बस। प्रतिकर्षण मोटर के रोटेशन की दिशा को कैसे उल्टा करना है, अभी बताया है, ब्रश की दिशा बदल दो, ब्रश की क्या बदल दो, दिशा बदल दो, by shifting the brush axis, ठीक है ना, interchanging the supply the terminal से नहीं बदलेगी, चेंजिंग द वाइंडिंग नहीं बदलेगी, ठीक है, कंपलसेटिंग वाइंडिंग से नहीं बदलेगी। यानी आपको क्या करना है, जो ब्रश लगे हुए थे उनकी दिशा बदल दो आप, ठीक है ना, तो उसका एक्सिस बदल दो आप, ठीक है ना, ब्रश एक्सिस बदल दो कम्यूटेटर पे, दिशा बदल जाएगी रिपल्सन मोटर के। क्यों एक संधारित्र अपकेंद्री स्विच गति नियंत्रण विधि में अपकेंद्री स्विच से जुड़ा होता है? देखो एक संधारित्र जुड़ा होता है, आपको पता है, अपकेंद्री स्विच गति नियंत्रण विधि में, यानी स्पीड कंट्रोल मेथड है, उसके अंदर एक कैपेसिटर को जोड़ा जाता है। उसका कारण क्या है? तो वही कारण है जो पहले था, वही कारण है जो पहले था, पहले भी क्वेश्चन आया लेकिन क्वेश्चन बदला है, ठीक है। तो नियंत्रण गति बनाए रखता है, क्योंकि अभी केंद्रीय स्विच का काम गति नियंत्रण विधि में गति को कंट्रोल करना है, गति को कंट्रोल करना है, और उसके लगे हुए हैं क्या, कैपेसिटर, तो वहां पर वो इंडक्टेंस को कम करता है और क्या करता है, स्पार्किंग को क्या करता है, डी ठीक है ना, डी, डी हो जाएगा। इंग्लिश में भी कर दो सर, क्या कर दे इंग्लिश में रवि, ठीक है ना। तो reduce the spark in contact, यानी जो आपके सेंट्रीफ्यूगल स्विच के कॉन्टैक्ट हैं उनसे स्पार्किंग कम हो जाएगी। What is the effect if some slot in a split phase motor left out without winding after completion of the concentric winding, यानी एक सेंटर जिसका होता है उसे कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग कहते हैं, सहकेंद्रित, एक ही केंद्र हो। यानी प्रभाव क्या होता है अगर सहकेंद्रित वाइंडिंग के पूरा होने के बाद स्प्लिट फेज में कुछ स्लॉट बिना वाइंडिंग के छोड़ दिए जाते हैं तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, मोटर वैसी ही चलेगी, सामान्य गति से चलेगी, ठीक है ना। तो सामान्य रूप से क्या करता रहेगा, काम करता रहेगा, ठीक है ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सर आज वाले क्वेश्चन में तो कुछ लॉजिक है, देखो लॉजिक सब में ही है, अभी तक तो ये तो आपने पढ़ लिए हैं, लॉजिक है जितने भी आंसर मैं बताता हूँ। क्वेश्चन आसान, देखो सच्चाई मैं बता रहा हूँ आपको, क्वेश्चन आसान नहीं है, आपने पढ़ अच्छा रखा है, क्वेश्चन आसान नहीं है, आपने पढ़ अच्छा रखा है। करत करत अभ्यास ते जन्मती हो सुजान, रसरी आवत जावत ते सर पर परत नसान, यानी आपने मेहनत अच्छी कर रखी है क्योंकि आपको आठ नौ महीने मेहनत करते हुए हो गया है, तो आपको आसान क्वेश्चन लगते हैं। एक बार एक महीने किताब को साइड में छोड़ के आओ और उसके बाद ये क्वेश्चन लगाओ, फिर पता चल जाएगा क्वेश्चन आसान है या मुश्किल है। हम्म, गलत कह रहा हूँ क्या? गलत नहीं कह रहा, रियलिटी है ये, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन बढ़िया है सारे के सारे। सार्वभौमिक मोटिक गति के नियंत्रण में अपकेंद्री स्विच विधि में रेडियो, रेडियो क्या है, how to the radio interference, यानी इंटरफेरेंस का मतलब होता है व्यतिकरण, कैन बी सरप्रेस्ड, यानी दबाया जाता है। सरप्रेस का मतलब दबाना, सरप्रेस, सप्रेस दबाना होता है। Centrifugal switch method of the speed control the universal motor, यानी व्यतिकरण, रेडियो व्यतिकरण को दबाना, रेडियो गुचर पुचर गुचर पुचर करने लग जाता है ना, उसको दबाने के लिए, उसको कम करने के लिए, ठीक है ना। तो गति नियंत्रण विधि जो होती है उसके अंदर क्या लगाया जाता है, देखो क्या लगाया जाता है, ठीक है। आपके घर में मोटर होगी, उसके अंदर अपकेंद्री स्विच लगा होगा मिक्सी के अंदर, तो वो क्या करता है, आप केंद्रीय स्विच जब यूज करते हैं ना तो आपके पास में रेडियो होगा। कई बार नहीं होता टीवी में गुचर पुचर होने लग जाती थी पहले, आजकल नहीं होती है, या रेडियो अपने आप ची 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 करने लग जाता था। तो उसको दबाने के लिए क्या किया जाता है, भी रेडियो वगैरह है आसपास में, कोई फ्रिक्वेंसी वाली चीज़ है, जिस पर परिवर्तन न पड़े उसके लिए क्या लगाए जाते हैं? कैपेसिटर लगाए जाते हैं। क्या लगाए जाते हैं? कैपेसिटर लगाए जाते हैं। किसमें? अपकेंद्रीय स्विच के दोनों ओर संधारित्र जोड़कर क्या किया जाता है? उसको दबाया जाता है। व्यतिकरण को क्या किया जाता है? खत्म किया जाता है। नरेश सैनी तीन साल हो गए जी, पीडीएफ घोड़ घोड़ के पी रखी है पिछले तीन महीने से नौ घंटे। वाह जी वाह, बहुत धन्यवाद जी, बहुत बहुत लगातार। लेकिन आप रहते लाइव ही हो, हैं? आज का सेशन यही समाप्त होता है, आप अपने घर जा सकते हैं। ठीक है, बोलो जी, हम के पड़ोसी घर में बैठे हैं। लो जी, आपको कुछ करवाना था, ठीक है ना, छह हो गए, आपको कुछ ट्रिक बतानी थी, जो जाना चाहता है वो जा सकता है ना। देखो पहले तो हमने ट्रिक लिख लेना, देखो ट्रिक जो बताऊंगा ना, कभी भी बताऊंगा तो आप उसको अलग पेज पे लिखें, ठीक है। मैंने पांच कम से कम पंद्रह बीस कंसेप्ट की रात बारह बजे तक लग के ट्रिक बनाई है अपने ट्रिप से, ठीक है। आपके पास हो तो आप किसी भी ट्रिक से, जैसे आपकी टेबल है, जैसे वी बी रोय वाला कंसेप्ट है उसकी ट्रिक हो गई, जैसे आपका पैरावैद्युतिक सामर्थ्य है किस किस का कितना होता है उसकी ट्रिक बनाई है, ठीक है ना। और किस में, जैसे या बॉयफ्रेंड है कि वाई हो, इसके अंदर कौन कौन से मतलब कपड़े आते हैं या कौन सा पदार्थ किस में आता है, वाई में आता है, ई में आता है, इस प्रकार की कई ट्रिक से शामिल की है उसके अंदर, ठीक है ना, उसमें ये भी है, ठीक। तो एक तो आपने याद किया था छाया में घड़ा लेना यार, एक तो ये था, ठीक है। तो पहली ट्रिक आपके लिए है छाया में यानी छायाकृत मोटर, छायाकृत यानी शेडेड पोल मोटर, ठीक है ना। गड़ा यानी विद्युत घड़ी, गड़ा से क्या याद किया था? विद्युत घड़ी हमने याद किया था, बहुत बढ़िया घड़ी, ठीक है, इलेक्ट्रिकल वॉच जो होती है। लेना से आपने याद किया था खिलौना, दो चार बार पढ़ लेना याद हो जाएगा। हेयर से हमने क्या किया था? Hair dryer, hair dryer, year hair dryer, ठीक है ना यार, तो ये याद कर लेना। एक छोटा पंखा भी याद कर सकते हो। दूसरा दूसरा आपने थोड़ी देर पहले बुलाया था संध्या, एक साथ लिख लेना ये, ठीक है। संध्या स्टार्ट में कम ठंडा पानी पीती, कम ठंडा पानी पीती, ठीक है। तो हमने कहा था संधारित्र स्टार्ट मोटर, क्या कहा था? संधारित्र स्टार्ट मोटर जो होती है यानी कैपेसिटर स्टार्ट मोटर, ठीक है ना। तो इससे तो बन गया ये, कम से बन गया कंप्रेसर, कंप्रेसर, कंप्रेसर मोटर। कम ठंडा यानी वाटर कूलर, वाटर कूलर, ठंडा पानी कौन करता है? Water cooler. P से प्रिंटिंग प्रेस, प्रिंटिंग प्रेस याद कर लेना, प्रिंटिंग प्रेस। बताइए वॉच में दोनों आ सकती है, वो डिपेंड करेगा ऑप्शन पे, ठीक है ना। प्रिंटिंग प्रेस, एक आप लिख सकते हो घरेलू पानी की मोटर जो होती है, इसके साथ आप याद कर लो, घरेलू पानी की मोटर जो होती है, घरेलू पानी की मोटर आज ही आया हुआ है, सेम का सेम। ये चीज तो पक्की जो निम्मी में दी हुई है वो तो याद करना ही करना पड़ेगा क्वेश्चन में, ठीक है। एक आपका होता है, बोलो जी हमारा होता है capacitor start capacitor run motor, ठीक है, capacitor start capacitor run motor. C से क्या बना, capacitor start capacitor run motor, तो ये याद नहीं करना है, सी एस ये छोड़ दो, कैपेसिटर स्टार्ट और कैपेसिटर रन मोटर आपको याद करना है, तो ये तो हो जाएगा। बोले जी कैपेसिटर स्टार्ट है, कैपेसिटर है, रन मोटर जो है इससे बना लो, सी से बना लो आप। फिर देखो ये देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कंप्रेसर दिया हुआ है, कहाँ पे दिया हुआ है, कंप्रेसर। ये कंप्रेसर में ये भी यूज होती है, कंप्रेसर में ये भी यूज होती है। सी से बना लो सेंट्रीफ्यूगल स्विच, सेंट्रीफ्यूगल स्विच, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल। सी से बना लो एसी, एसी के अंदर भी ये प्रयोग होती है, ठंडा ठंडा कूल कूल वाला। और एक रेफ्रिजरेटर, आर से बना लो रेफ्रिजरेटर जो होता है वो, ये मोटर यहाँ पर यूज होती है, कोई दिक्कत, ठीक है, इसको लिख लो, फायदे में रहोगे, ठीक है ना। हाँ डब्ल्यू सी की वीडियो डाल रखी है प्लेलिस्ट में, तो ये याद कर लो, हो जाएगा। बोलो जी ठीक है। अब देख लो यूनिवर्सल मोटर तो आपको बता ही दी मैंने, वहां से लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। Hysteresis motor, hysteresis motor, सिस motor, तो आप ऐसे याद करोगे, ठीक है ना, ऐसे याद हो जाएगा ना, सी आर से याद कर लो। देखो सी से दो, सी से तीन यूज हो गए और आर से रेफ्रिजरेटर यूज हो गया, ठीक है। एक दो बार पढ़ोगे घर में, किताब में लगा लो हनुमान चालीसा की तरह, ठीक है, पढ़ लो। हिस सिस ऐसे याद कर लो, हिस सिस, हिस हिस, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, ठीक है ना, हिस हिस। तो यहां पर ठीक है, ध्वनि कम करती है, इस कंसेप्ट पे आप याद कर सकते हो, यानी ध्वनि मापक यंत्र, ध्वनि मापक यंत्र जो होते हैं उसके अंदर भी इसका प्रयोग किया जाता है ध्वनि को मापने के लिए। दूसरा देखो हिस हिस आवाज सी, हिस हिस आवाज नहीं करती है बिल्कुल भी। ध्वनि मापक यंत्र, tape recorder, tape recorder, tape recorder, ठीक है, इसके अंदर प्रयोग हो जाएगा टेप रिकॉर्डर, ठीक है, टेप रिकॉर्डर हो गया, ध्वनि मापक यंत्र हो गया, ठीक है। और एक याद करना अलग से, विद्युत घड़ी में क्या आवाज चाहिए क्या, विद्युत घड़ी, तो विद्युत घड़ी के दो ऑप्शन बनते हैं, मैं एक बार फिर बता देता हूं, ऑप्शन पे डिपेंड करेगा, ऑप्शन पे डिपेंड करेगा कौन सा आएगा, ठीक है ना। विद्युत घड़ी यहाँ पे भी दी हुई देखो, और आज तक ज्यादातर शेडेड पोल ये भी दिया गया है। और लिख लो, और लिख लो, और लिख लो। कौन सी बच गई मोटर आपकी रे? ठीक है, permanent capacitor motor, permanent capacitor motor दो ही याद करने आपको, ज्यादा याद करना, छत का पंखा, छत का पंखा और मेज का पंखा, मेज का पंखा, ठीक है ना। अब देखो एक ट्रिक है पति, बोले जी इसका नाम क्या ले दिया, पति फोन अभी देख, पति फोन अभी देख। गुस्से में बीवी कह रही है पति से, फोन पति अभी देख, शक करता होगा, गंदा होगा, ठीक है ना। <laughs> फोन अभी देख, ठीक है, फोन अभी देख। ये भाभी फिर हरियाणा, ईमेल भाभी फिर हरियाणा से चली, मेरे पास भेज देना कोई भी ट्रिक हो, ठीक है। पति फोन अभी देख, प्रतिष्ठम मोटर, प्रतिष्ठम मोटर यानी प्रतिष्ठम का मतलब कौन सी मोटर, रिलक्टेंस मोटर, ठीक है ना, कौन सी मोटर, रिलक्टेंस। फोन से फोनोग्राफी, क्या याद करोगे, फोनोग्राफी याद कर लो, ठीक है। अभी का मतलब अभिलेख, अभिलेख पढ़ने के लिए मोटर यूज होती है वो, ठीक है ना, ठीक है, अभिलेख मापन। तो दो चीज यहाँ पे, फोन अभी देख, पति फोन अभी देख, ठीक है। और एक होती है रिपल्सन मोटर, रिपल्सन मोटर क्या था, रिपल्सन मोटर, रिपल्सन मोटर, ठीक है। इसका था टूल जो होता है ना वो मशीन टूल और लेंथ में, मशीन टूल, बस इससे ज्यादा याद करने की जरूरत ही नहीं है, लेंथ मशीन में बस, मोटा मोटा याद हो गया भैया, ठीक है ना, कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, है हो जाएगा ना। इसकी Khalid Khan repulsion sir winding machine में भी यूज होती है, तो winding machine nice trick sir, trick अच्छी लगी क्या? मेहनत की है भाई, जितना हो सके उतना हेल्प मिल जाए तो बढ़िया है आपको, लेकिन ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। कुछ मोटरों का कंफ्यूजन देखो, हमें थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि आइडिया नहीं लगता हमें, ये सारे के सारे एक जैसे ही लगते हैं, तो आइडिया लग जाएगा थोड़ा सा। बाकी मतलब जो याद कर सकता है वो तो बात ही अलग है।
ये हो गई आपकी, ठीक है। कोशिश की है हमने, बस थोड़ी सी आपके लिए कोशिश की है, ठीक है। ये भी अच्छा था ना, कोई ट्रिक तो इतनी आसान बन जाती है वो अपने आप। अभिलेख, अभी देख मतलब अभिलेख, अभी देख अभिलेख। फोनोग्राफी, प्रतिष्ठम मोटर, ये परमानेंट जो होती है तो पी से पंखा, पी से याद कर लो, नहीं तो पंखा याद नहीं रहता तो पी से पंखा, पी से पंखा, ठीक है। दो चार बार पढ़ोगे याद आने लग जाएगी। स्टेरिसिस मोटर यानी ध्वनि वाला सौदा ही होता है इसमें, ठीक है। सेडिड पोल बताई दी आपको, खिलौना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर वाइंडिंग प्लीज, वाइंडिंग मतलब समझे नहीं, कहाँ वाइंडिंग है? ये कह रहे हैं मशीन की वाइंडिंग करने वाली जो मशीन होती है ना, मोटर की वाइंडिंग करने वाली मशीन है, उसके अंदर भी प्रयोग होती है, ठीक है। रिपल्सन मोटर, खुद को मेहनत से फ्राई करो, हारने के बाद एक बार और ट्राई करो, मंजिल आपके कदम चूमेगी, बस आप कॉन्फिडेंस लेवल हाई करो। वाह जी वाह, बहुत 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 बढ़िया, बहुत बढ़िया। शायर वायर हमें पढ़ने कम आते हैं भाई, सीधे साधे बिल्कुल गांव के मतलब अल्लड़ से बच्चे हम, कोई क्वालिटी नहीं है, ठीक है, हमारे में कोई क्वालिटी नहीं है, ठीक है, बस आपका प्यार है। कोयल वाइंडर, ठीक है, कोयल वाइंडर के अंदर, लेकिन वो क्वेश्चन इतने, ये मोटर तो इतनी थोड़ी है, कितने सौदे में यूज होती होगी भाई, कहाँ कहाँ यूज होती होगी, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो पूछे गए क्वेश्चन है, उनसे रिलेटेड आपको मैंने बता दिया है। बाकी आप कितने भी याद कर लो चाहे, ठीक है, स्प्लिट फेज अकेले याद नहीं कर पाओगे आप। ना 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 रे ना रे ना। सभी का धन्यवाद। और <laughs> हाँ, मतलब दिमाग से पैदल जो होते हैं उस प्रकार के टाइम पास वाले, ज्यादा आता कुछ नहीं। ड्यूटी पूरी, क्लास पूरी, आज का दिहाड़ी पूरी। <laughs> अच्छा दिहाड़ी पूरी होगी भाई नरेश, बहुत बढ़िया, ठीक है।
तो आज के लिए फिर इतना ही है, विदाई लेते हैं, टाइम हो गया है, ठीक है। तो धन्यवाद आप सभी का, और इतना प्यार देने के लिए, इतना मतलब सपोर्ट देने के लिए, आप साथ लाइव बने रहे, लाइक कमेंट करते रहे और दिल से, तो धन्यवाद आपका। आइए आगे इसी सेशन को हम रेगुलर करेंगे कल से, डेली चल रहा है, पूरे सारे क्वेश्चन करवा देंगे आपके निम्मी के जितने, और एक बार जरूर देख लेना, मैं तो ये कह रहा हूँ आपका एक बार जरूर देख लेना, आपके बहुत आपके डाउट जो है आप इधर उधर जिसको खोजने की कोशिश करते हो वो आपको यहाँ मिल जाएंगे, ठीक है। तो धन्यवाद सभी प्यारे प्यारे जितना भी है, फ्यूचर हो बढ़िया हो, आपका भविष्य उज्जवल हो, और आप सब प्यारे से जल्दी से जल्दी आपको प्यारी सी नौकरी मिले। धन्यवाद। लाइक जरूर कर जाना जिसने नहीं किया जाते जाते हैं।